आप इसे कैसे देखते हैं? उन्होंने पूछा। मैंने कहा, मैं तो आंखों से देखता हूँ। उनकी शिकायत थी कि आप लेकिन दिखा नहीं रहे हैं जो देख रहे हैं। हालांकि वे इस बात से सहमत थे कि हम आप सब देख रहे हैं, सब जान रहे हैं। कहने लगे कि जब ये कहा जाए कि ये तुम्हें नहीं देखना है तो वो देखने की उत्कंठा और बढ़ जाती है। और कई लोग यूं भी करते हैं कि जब देखने की कोई चीज़ बड़ी मशहूर हो रही हो तो उसे तब नहीं देखते, थोड़ा ठहर कर देखते हैं। बाज़ लोगों का मानना है कि सही से देखने के लिए आंखें बंद करना ज़रूरी है। गनीमत है चश्मे तगाफुल भी उनकी, बहुत देखते हैं जो कम देखते हैं।
क्या बात।
शुरू कर रहे हैं Aaj Tak radio पर तीन ताल, जिसे पहले ठेला पॉडकास्ट की तरह देखा गया, फिर बदकहाव की तरह, और फिर उपचारात्मक बकवास यानी थेरेपेटिक बुलशिट की तरह। तीन ताल का 120वां एपिसोड ताऊ बाबा और सरदार की ओर से जय हो जय
जय हो जय हो।
जय हो जय हो जय हो। क्या देखते हम उनको मगर देखते रहे।
हम्म। कुछ देख रहे हैं ताऊ? बहुत दिनों से कुछ रिकमेंडेशन नहीं हुआ इधर बीच, कुछ देख रहे हैं?
अभी हमने देखा सनीमा मरते दम तक,
अच्छा।
और वो अमेज़न पे एक सीरीज़ है आठ एक एपिसोड की।
हम्म।
आ, मैं चूँकि बहुत ही ख़राब चीज़ों का कॉनोसर हूँ तो आ, मैं कांति शाह इत्यादि नाम से परिचित हूँ।
हम्म।
गुंडा मैंने कई बार देखी है और मैं समझता हूँ कि भारत में जो अद्भुत फिल्में हैं उसमें से एक गुंडा है। लोहा भी मैंने देखी है, देखी थी जब जब मैं छोटा था। तो ये लोग फिल्में बनाते थे इस देश में, उनका अब नहीं बनाते क्योंकि सिंगल स्क्रीन ख़त्म हो गया, पर वो ऑडियंस के लिए फिल्में बनाते थे।
हम्म।
वो ऑडियंस इनको मिलता था, कहीं पे कोई प्रचार नहीं होता था और वो सात दिनों में भी फिल्में बना लेते थे।
हम्म।
धर्मेंद्र इत्यादि बड़े बड़े स्टार को भी रखते थे और उनको ऑन द स्पॉट पैसे दे के जो है
मैं इस कैश में पेमेंट किया, अब जाइए घर जाइए, धन्यवाद।
कैश पेमेंट चलता था। और उन फिल्मों में खास बात यही होती थी जिसके बारे में हम चर्चा कर रहे थे पिछले दिनों कि उसमें फिल्म में अनायास ही कुछ रील एक्स्ट्रा
हम्म।
जो जुड़ जाती थी।
लगा दिए जाते थे सिनेमा हॉल वाले की तरफ से,
हम्म।
और फिर वो लोगों को पता होता था कि एक्स्ट्रा जो है वो 45 मिनट के बाद आएगा <laughs> तो वो टिकट कटा के जाते नहीं थे, <laughs> वो सिर्फ वो देखने जाते थे।
हम्म।
तो इसको स्मार्ट फिल्म कहा जाता है, जो भी बोल लें आप। पर वो एक इंडस्ट्री सी थी जिस पे एक डॉक्यूमेंट्री बनी है आठ एपिसोड की, और उसके चार बड़े निर्देशक, ऑब्वियसली कांति शाह हैं उसमें इस डॉक्यूमेंट्री में, पर कांति शाह उन चार डायरेक्टरों में नहीं है जिन्होंने कि इसमें पार्टिसिपेट किया फुल्ली।
अच्छा।
उन्होंने उन चार डायरेक्टरों को ढूंढ के निकाला और उनको कहा कि आपको हम बजट देते हैं, आप वही वाली फिल्में बनाएं, और चारों ने एक एक फिल्म बनाई अपने फॉर्मूले पे, सिनेमा मरते दम तक।
अरे वाह, क्या नाम है? सनीमा? वाह।
बाबा आप
वो मैं मतलब <laughs> बहुत सारे लोग नहीं रिलेट कर पाएँगे यंग लोग खास करके तो नहीं देखेंगे तो मज़ा नहीं पर इट इट वो एक अनुभव है डॉक्यूमेंट्री है।
हम्म। डॉक्यूमेंट्री है। हाँ डॉक्यूमेंट्री आजकल वैसे। बाबा आप क्या देख रहे हैं?
हम देख रहे हैं गुरु हम फंस गए हैं इसमें एलीट करके एक संभ्रांत और अभिजात्य घरों के बच्चों की एक स्पेनिश सीरीज़ है जो एक विद्यालय में पढ़ते हैं।
हम्म।
हर सीज़न में एक डेथ एक मर्डर या एक डेथ होती है और उसकी मिस्ट्री में वो बच्चे उलझते हैं और उसके इर्द गिर्द उनके अपने तमाम सारे ताल्लुकात और सारी चीज़ें हैं जिस वजह से वो मौत आ, आ, हुई है या उससे रिलेटेड है। तो वो एलीट मैं देख रहा हूँ छठा सीज़न उसका चल रहा है और दस बारह एपिसोड हर सीज़न में है तो आप सोचिए मतलब पचास साठ निपटा चुके हैं लेकिन ये आखिरी सीज़न है मैं बहुत उत्साहित हूँ।
अरे बाप। हाँ फिर आप फंस गए हैं वाकई।
बीच बीच में क्योंकि आ, रहा नहीं जा रहा है फौदा आ गया है सीज़न फोर तो दो एपिसोड उसके भी काट चुका हूँ और आर्टमन अंपायर का सीज़न टू आ गया है तो एक उसका काट चुका हूँ और दो एपिसोड निपटा चुका हूँ वाइकिंग्स वलहला का जो लेटेस्ट सीज़न है उसके भी दो।
हाँ वो मैं हाँ। अच्छा। हम्म।
बाबा द मल्टीटास्कर.
तो मूड के ऊपर डिपेंड करता है और इन सब के बीच में
हम्म।
जब जब थोड़ा सा परेशान हो रहा हूँ या थोड़ा सा डाउन हो रहा हूँ तो यंग शेल्डन का कोई एक दो एपिसोड वो काट दे रहा हूँ।
हम्म।
वो एक विज्ञान में डूबे हुए एक दस बारह साल के बच्चे की कहानी है जो बहुत ही खूबसूरत बनाया है।
बढ़िया है वो। हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब फ्रेंड्स फ्रेंड्स को देखते हुए हाँ फ्रेंड्स को देखते हुए जो हँसी और चुहल होती थी वही चुहल और वही हँसी।
बिग बैंग थ्योरी से स्पिन ऑफ़ है वो। हम्म। हम्म। आपने बिग बैंग थ्योरी देखा है कि नहीं? हाँ हाँ हाँ।
हाँ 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 बिल्कुल। तो बहुत मज़ा आ रहा है इसको देखने में और इंटरेस्टिंग जा रहा है। सिनेमा वाला जो ताऊ ने भी देख के निपटा दिया है ये लिस्ट में है एडेड है तो ऐड टू लिस्ट उसको कर दिया है लेकिन वहाँ तक पहुँच नहीं पा रहे हैं वो प्राइम पे है।
हम्म।
हम नेटफ्लिक्स से नहीं निकल पा रहे हैं।
हाँ एक बात एक एक बात देखिएगा कि वो जो ये डॉक्यूमेंट्री ना उन फ़िल्मों के बारे में है जिसके बारे में समाज कहता था मत देखो।
हाँ।
और इसीलिए बहुत सारे लौंडे देखते थे है ना?
हम्म।
ऐसी एक डॉक्यूमेंट्री अभी चल रही है कि कहा जा रहा है कि मत देखो तो लौंडे देखने चले गए तो उनकी बिजली काट दी गई फिर पत्थर वत्थर भी चल गए दो चार यूनिवर्सिटी में।
हम्म। हम्म।
हाँ तो
हाँ आज भी बवाल जिस वक्त हम रिकॉर्ड कर रहे हैं कुछ बवालिया सवालिया चल रहा
हम्म जामिया यूनिवर्सिटी में।
हाँ तो जामिया में चल रहा है वो चल मतलब चलता रहेगा।
है।
हम्म।
स्ट्राइसेंड इफ़ेक्ट बोलते हैं इसको।
आज से आई थिंक बीस साल पहले बारबरा स्ट्रेसेंड जानते होंगे आप, हॉलीवुड सेलिब्रिटी हैं।
नहीं। अच्छा।
उन्होंने एक फोटोग्राफर को सू कर दिया था कि मेरी इस तस्वीर को इंटरनेट से हटाओ।
अच्छा।
उस तस्वीर के बारे में बहुत कम लोग जानते थे, लेकिन जब उन्होंने फ़ाइल
हाँ।
उन्होंने सू किया तो सब जान गए।
किया तो फिर लोगों ने ढूंढ ढूंढ के देखना शुरू किया।
हम्म।
वाह।
तब से इसे कहते हैं स्ट्राइसेंड इफ़ेक्ट, कि अगर आपने किसी चीज़ को जाने देते आप तो वो चली
हम्म। हम्म।
तो चली जाती है।
जाती, जैसे कि पठान।
सरकार ने खरीद के अनमोल कर लिया।
हाँ पठान।
जैसे कि पठान।
पठान तो अब आप सोचिए आज इतने लोगों को जो मैं जानता हूँ कि बीजेपी समर्थक हैं या पठान से डिसएग्रीमेंट पे थे, वो सब आज देखा है।
हम्म।
तो हमने कहा आज जो ये आपने तीन चार फ़िल्मों का रिकॉर्ड तोड़वा दिया है आज, इसमें आपका महती योगदान है।
बाबा बाबा बिंज वॉचिंग करते हैं।
काउंटर पोलराइजेशन है उसमें।
मैंने अभी एक वर्ड ट्वीट किया है venge watching.
हम्म।
This is this is watching for vengeance
बदले की भावना। हम्म।
हाँ।
कि लोग ये दिखा रहे हैं कि देखो पठान तो गया, फ्लॉप हो गया, तो लोग टिकट खरीद के उसकी फ़ोटो सोशल मीडिया पे पोस्ट कर रहे हैं कि मैं देखने जा रहा हूँ फ़र्स्ट डे फ़र्स्ट शो छः बज रहे हैं सुबह के, है ना।
हम्म। हम्म।
वो इसलिए नहीं कि वो शाहरुख खान को पसंद करते हैं, इनफैक्ट फ़िल्म देख के आने के बाद प्राइवेटली उन्होंने कहा कि क्या देख लिया यार, है ना।
हाँ ये क्या है?
लेकिन उनको इस बात का खुशी, इस बात की खुशी थी कि तुम इसे ही नहीं बोल रहे थे ना देखने के लिए, लो मैं देख आया हूँ,
हम्म। मैंने कहीं योगदान दिया है।
हाँ।
हम्म।
लो मैं देख आया हूँ,
वर्जित वर्जित को किया है।
हाँ।
यस आज मैं करके आया।
हाँ कुतुब मीनार पे खड़े हो के हमने मसाला थूका है।
अच्छा, ये इसमें जैसे दो,
हमने मेट्रो में सिगरेट पी है।
ये जो लकीर बन जाती है और दो इसमें एकदम से दो पार्टीज़ बन जाती हैं। एक पार्टी कह रही है कि उसका रंग ठीक नहीं है परिधान का, या जो उसका हीरो है, नायक है, उसका मज़हब क्या है, इस वजह से, या बॉलीवुड में किस मज़हब के लोग होने चाहिए, वो क्यों रूल करते हैं, इस तरह के आर्ग्यूमेंट्स हैं, वो एक पक्ष है। और दूसरा पक्ष कहता है कि इसी वजह से ही हम देखने जाएंगे, हमें पसंद नहीं होती ये फिल्म लेकिन हम ये देखने जाएंगे। तो इन दोनों
कुछ लोग खोजने गए हैं कि उसमें क्या क्या आपत्तिजनक हो सकता है।
मतलब उसको रेजिस्टेंस की तरह लोग दिखाते हैं, तो इसमें कोई कुछ दोनों से रिलेट
नहीं नहीं,
और ये
करते हो आप?
सिंपल हिसाब है, पप्पा बोले हैं पप्पू के साथ नहीं घूमने का, तो पप्पू को ढूंढ के उसके साथ गुल्ली खेलेंगे आज।
तो पप्पू अपना दोस्त है। हाँ पप्पू का नाम सेव किया बबली और पप्पू के साथ खेलना शुरू, पप्पू से चैटिंग शुरू।
हाँ नहीं हो रहा,
देखेंगे आप लोग जाएंगे क्या पठान देखने?
हम तो वैसे भी मतलब हम पठाना खान।
नहीं मैं किसी से इतनी घृणा नहीं करता कि मैं पठान देखा हूँ।
हम्म। ये अच्छा था। हम्म।
अच्छा पठनवा की ही का है। फ़िल्म में हर पाँच दस मिनट पंद्रह मिनट पे वो रिकॉल कराता था, भारत माँ का बेटा, भारत माँ का बेटा, भारत माँ का बेटा, इस तरह से करके वो बार बार जो जो देख के आए हैं तो हम
अच्छा, आप देख लिए हैं क्या? जो अच्छा, जो बता रहे हैं।
राव का एजेंट है ना,
बता रहे हैं।
हम्म।
हाँ
नरसिम्हा राव का।
तो भारत माँ का बेटा हमारे एक मित्र हैं अंग्रेजी में, अंग्रेजी वाली जो हम लोग की वेबसाइट है इंडिया टुडे की, उसके संपादक हैं और वो भी देखा हैं पठान, दीपदा हमारे दीपदा भोरे भोरे पठान देखा है और वो एक पीस लिख रहे हैं कि क्या भारत माँ का बेटा बॉलीवुड को बचा पाएगा।
हम्म। दीपदा। हम्म। हम्म।
तो बढ़िया पीस है वो, आप लोग अंग्रेजी में भी पढ़िए और हिंदी में Aaj Tak पे भी उसका अनुवाद हम लोग प्रस्तुत करेंगे। लेकिन इस तरह के एंगल है, आप देखिए कि जिस आदमी को कह रहे थे एंटी नेशनल, वो भारत माँ का बेटा बन के पर्दे पे आ गया। घेरोगे कैसे आप, तो ट्रैपमेंट में आ गए, इंट्रैप्ड।
अरे भैया, बागेश्वर में एक बाबा हैं,
हम्म।
काम वही करते हैं जो अन्य बाबा करते हैं, उनके भी जेल जाने की संभावना पूर्ण है आगे चलकर। लेकिन उस बाबा के समर्थक खड़े हो गए हैं। ऐसे लोगों को भी मैं जानता हूं जो कि अंधविश्वास इत्यादि में यकीन नहीं रखते, लेकिन वो कह रहे नहीं, मदर टेरेसा को संत घोषित किया था ना, तो बाबा संत क्यों नहीं हो सकता, बाबा चमत्कारी क्यों नहीं हो सकता, सिर्फ इसी जिद पे।
हम्म। हाँ।
ठीक है।
हाँ कि हमरो हुई
और बाबा ने भी कह दिया कि भैया हम तो बब्बर शेर हैं सनातन के।
सनातन। हम्म।
ये वर्ड भी बड़ा बढ़िया टनाटन चल पड़ा है।
हाँ।
सेना टेन, हाँ तो बोले टेन टेन सेना टेन।
टनाटन। हाँ।
तो ये बहुत खेल चल रहा है। और ये भगवा करे बढ़िया सर्कुलेशन। अच्छा, रामचरितमानस में बोल दी सब
हम्म।
हाँ, राष्ट्रीय
कि इसको राष्ट्रीय पुस्तक घोषित करो,
हम्म।
और उसको नहीं पता है कि यही बात जा करके वो अगर चेन्नई में मद्रास में किसी दिन बोल देगा तो बहुत रगड़ा जाएगा।
उसको संभावना नहीं है ना, बुंदेलखंड के बाहर उसके उसकी संभावना ही नहीं है।
वहाँ है नहीं ना। क्लाइंटेल उधर नहीं है। हाँ।
हाँ, और सरकार भी, भी मतलब लोग भी चाह रहे हैं, राजनीति में
क्लीन चिट मिल गई उनको वैसे आज ही खबर आई है नागपुर।
चुनाव है ना मध्य प्रदेश में बहुत जल्दी ही, बुंदेलखंड एक महत्वपूर्ण वोट वाला हिस्सा है।
हाँ।
अरे भाई साहब,
तो महाराष्ट्र पुलिस ने जांच की नागपुर पुलिस ने। उन्होंने कहा कि जो शिकायत दी थी उन अंधविश्वास निर्मूल जादू टोना निर्मूलन वो सही नहीं है।
क्या मतलब आपको क्या लगता है कि मास्को थोड़ी चलता है महाराष्ट्र?
नाथों का नाथ। <laughs> एक ही नाथ।
एक ही नाथ है, श्रीनाथ जी, जिनका गीत गाते हुए अभी शादियां हुई हैं कई सारी। तो एक फिल्म और है 1992 में बनी थी वो, वो भी सिनेमा के इस तरह की फिल्मों पे नहीं है, लेकिन सिनेमा क्राफ्ट पे है।
हम्म।
और सिनेमा कैसे एक आभासी दुनिया में आपको एक स्वप्न लोक में लेके जाता है, इसके ऊपर मोहसिन मखमलबफ ने once upon a time cinema, ये फिल्म का नाम है, 1992 में बनाई थी और वो कमाल की फिल्म है। उसमें जो उसके लीड चरित्र हैं वो एकदम देखने में बड़े गुलाम अली जैसे हैं और कमाल की फिल्म है। ब्लैक एंड वाइट उसको बनाया है और उसमें सारे के सारा इफेक्ट वही डाला है जो पहले हम लोग रील्स वाले देखते हैं ना, तीन चार लिख के आ रहा है, बीच बीच में लाइन चल रही है, लहरा रही है रील, लेकिन अलौकिक है और आपका हंसते हंसते पेट भी फट जाएगा।
हाँ।
तो मतलब वो आयरनी और सब कुछ मिला करके है। तो once upon a time cinema 1992 में जब सब कुछ कलर हो चुका है और आ, बहुत इवॉल्व हो गई है सिनेमा की टेक्निक पूरी दुनिया में, नाइन्टीज़ एकदम नए किस्म की सिनेमा टेक्निक का टाइम था।
हम्म। हम्म।
नाइन्टीज़ में ही वीडियोग्राफी का डिसेंट्रलाइजेशन भी हुआ। एटीज़ तक बहुत लिमिटेड था, लेकिन नाइन्टीज़ में शादी ब्याह तक की रिकॉर्डिंग होना शुरू हो गई थी, वीडियोग्राफी शुरू हो गई थी। तो नाइन्टीज़ में हम लोग वी एच एस कैसेट पे फ़िल्में देखते थे, उसके पहले घर पे वी सी आर में टेप लगा करके डाल करके। उसके पहले फ़िल्मों देख फ़िल्मों को देखने का एक ही ज़रिया था कि या तो वो दूरदर्शन पे आपके टीवी पे आएँगे या फिर आप सिनेमा घर में देखेंगे। तो नाइन्टीज़ उस हिसाब से बहुत रिवोल्यूशनरी था। उस टाइम में अतीत के सिनेमा को एक याद करते हुए और फिर उसकी संभावना को अपनी पटकथा का हिस्सा बना करके बहुत ही सुंदर वीव्ड ये फ़िल्म है once upon a time cinema 1992 का।
हम्म।
और उनको ईरान का और मिडिल ईस्ट का या सेंट्रल एशिया का सिनेमा का पितामह कहा जाता है। मोहसिन मखमलबफ को उनका काम बहुत कमाल का है। उनकी बिटिया भी बहुत कमाल की फ़िल्म मेकर हैं।
हम्म।
एक बार वो यहाँ पे हिंदुस्तान भी आई थी। मोहसिन मखमलबफ ने एक फ़िल्म हिंदुस्तान में भी बनाई है, उसका नाम है स्क्रीम ऑफ़ एंड्स, जिसको मैंने कई आर्टिकल्स में हेडलाइन के तौर पे यूज़ किया है। <laughs> बहुत इंटरेस्टिंग है उसकी जैसलमेर की, दिल्ली की और बनारस की शूटिंग।
चींटियों की चीख।
हाँ, द स्क्रीम ऑफ़ एंड्स, बहुत इंटरेस्टिंग टाइटल है।
हम्म।
सिनेमा को केंद्र में रखकर सिनेमा सिनेमा पैराडिसो
हाँ, सिनेमा पे सिनेमा, ये ऐसे है कि
हम्म।
सिनेमा पैराडिसो
हम्म।
हम्म सिनेमा पाराडिसो कमाल की फ़िल्म है।
अद्भुत फ़िल्म है और उसी का एक मैं नकल नहीं कहूँगा एक वर्जन है the last picture show है द छेल्लो शो जो
हाँ। हम्म।
जो गई है अभी।
गुजराती में है जो कि
हम्म।
अल्फ्रेदो अल्फ्रेदो।
जो कि ऑस्कर में हमारी हमारी तरफ़ से ऑफिशियली गई थी चूँकि गुजरात में चुनाव थे और हम एक ऑस्कर मिस कर गए क्योंकि आर आर को तो बेस्ट बेस्ट पिक्चर मिल ही जाना था पर हम छेल्लो शो को हमें भेजना पड़ा।
सिनेमा पारादिसो का वो बच्चा,
छेल्लो शो अच्छी फ़िल्म है अवेलेबल है नेटफ्लिक्स पे।
उनको लगा था उनको लगा था कि ऑस्कर अगर मिल जाएगा तो फर्नांडिस क्लेम कर सकते हैं कि हमारी वजह से मिला है ऑस्कर फर्नांडिस।
ठीक है तो आज मैं बताता हूँ कि अपन किन किन विषयों में बात करेंगे। आज आ, सबसे पहले कलम की बात करनी है और कलम के सिपाहियों की भी अगर वक्त रहा। सुप्रीम कोर्ट में के जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने कहा कि एक मामले की सुनवाई हो रही थी उन्होंने कहा इसको पेपरलेस होना चाहिए। और उसके बाद जो पाँच जजों की बेंच सुनवाई कर रही थी उन्होंने कहा कि इसमें बड़ी तकलीफ़ होती है मतलब उन्होंने मना नहीं किया ऑफकोर्स लेकिन उन्होंने कहा कि हमें आदत नहीं है सारी ज़िंदगी हम कलम से लिखते रहे हैं और लैपटॉप चलाने की आदत नहीं है। तो वो कलम के दौर की जो याद है उस पर थोड़ी बात पुराने से अभी नए के दौर में कलम में बड़ा फ़र्क आ गया है।
हम्म।
बाबा के पास हमेशा एक कलम रहती है मुझे पता नहीं दिन में कितने शब्द उससे लिख पाते हैं। <laughs> और ज़ोर कलम का होता है या स्याही का होता है या व्यक्ति का होता है और साहस का होता है तो इस पर बात करेंगे। और फिर बिज़ार ख़बर है जिसमें उन महिला की कहानी है जिन्होंने अपने पति को तलाक दिया और कुत्ते से शादी कर ली।
वाह।
तो एक मैसेज है इसमें एक सामाजिक संदेश है। तो ये
समझ में आ गया कि वो पति में क्या खोज रही थी और अंततः उन्होंने उसको खोज लिया।
तो ये हाँ जय की हाँ।
जैकिया जो है ना, ऐसा अवश्यम भावी तत्व बन गया है तीन ताल का।
तो ये क्यों हो रहा है?
उस महिला को <laughs> किसी ने जैकिया श्राप दे दिया।
हाँ। और एक और बिजार खबर है कि कुछ बावन चौवन यात्री थे, वो बस में बैठा बैठाया गया उनको फ़्लाइट तक ले जाने के लिए, वो बस में बैठे रहे और जो है प्लेन उनको लिए बिना उड़ गया। <laughs> उन्हें लगा कि हम तो चौवन लोग हैं, हमें छोड़कर कैसे उड़ जाएगा।
हाँ अजय रोड कर अब कहाँ जाइएगा?
तो इस पर हाँ बड़ा ख़राब दिन चल रहा है विमान सेवा के, सबको कहीं कोई कुछ।
हाँ इनको टाटा को मुकदमा हो गया मतलब जुर्माना ठोक दिया गया है कि बतायो का है नहीं सुसु पार्टी हो रहा है तुम्हारे यहाँ पे।
हम्म हम्म। तो और आखिर में प्रिय तीन तालियों की चिट्ठियाँ हैं, पर एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं पहले। Aaj Tak radio पर आप तीन ताल सुन रहे हैं ताऊ बाबा और सरदार के साथ, और अब हमें बात करनी है कलम पर। वो शुरू कहाँ से हुई लेकिन उसकी कहानी कुछ दिल्ली और केंद्र सरकार के बीच किसी टकराव को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है। तो उसमें सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़, उन्होंने उस मामले की सुनवाई पेपरलेस करने का आदेश दिया। पर जो सुप्रीम कोर्ट के पुराने अपने जज हैं, उनके सामने बड़ी विकट स्थिति हो गई, मतलब जो उन्होंने कह भी दी। जस्टिस एम आर शाह हैं उन पांच जजों की बेंच में, उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस ने मुझे लैपटॉप पर काम करने के लिए कहा है और मैंने अपने पूरे करियर में कागज़ कलम पर मुझे लिखने की आदत रही है, लेकिन अब हमें समय के साथ बदलाव को स्वीकारना होगा।
सही में एम आर शाह है कि तुम मिस्टर शाह को एम आर शाह पढ़ रहे हो?
नहीं नहीं।
इलेवन शिम्पिंग।
सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता और सीनियर एडवोकेट अभिषेक मनु सिंघवी, उन्होंने भी अपने कागज़ कलम वाले पुराने दिनों को याद किया कि कैसे वो मोटे मोटे निबों वाले पेन से लिखने के शौकीन थे और पॉइंट्स को हाईलाइट करने के लिए वो अलग अलग रंगों की स्याहियाँ इस्तेमाल करते थे।
हम्म उन लोगों का तो बहुत नुकसान हुआ। देखिए एक एक कलम उनकी जो है सवा सवा लाख की डेढ़ डेढ़ लाख की होती थी।
हम्म
अब वो उसको फ्लॉन्ट नहीं कर पा रहे हैं तो they are in crisis yes.
hmm. आप जो कलम रखते हैं अपने कुर्ते की जेब में या जब कमीज़ पहनते हैं उसकी जेब में ना, तो जैसे मैं और ताऊ रखते नहीं हैं हमेशा, जैसे मैं मेरे हाँ, तो मैं इसलिए समझना ये पूछ इसलिए रहा हूँ कि अब तो सब डिजिटल में काम हो गया है, आदमी टाइप फ़ोन पे कर रहा है।
हम्म हाँ दो तीन रहती हैं। नहीं हम बिना कलम चलते नहीं हैं।
ईमानदारी से बताइए कि आप दिन में कितने शब्द कलम से लिख लेते होंगे?
तो हमारी एक ही बीमारी है, जैसे हम टीम के साथ भी मीटिंग कर रहे होंगे तो हम मार्कर लेके मीटिंग करते हैं, कोई बोर्ड या कोई दीवार या कोई कागज़।
हम्म।
ताऊ ने देखा है तमाम तरह की यहाँ पे और टीम्स हैं, कभी डिज़ाइन की है, कभी डेवलपमेंट की टीम है, कभी सेल्स की टीम है, कभी मार्केटिंग वाले हैं। हम बगैर कुछ रेखांकन किए या कुछ लिखे कुछ भी नहीं कर रहे होते। ताऊ के पास दिन में मैं एक बार मिलने ज़रूर जाता हूँ, कम से कम मिलना तो तीन चार बार होता है। मैं जब भी काम से आता हूँ तो कुछ लिखा हुआ होता है।
कागज़ कलम दबात ला।
सब कुछ तेरे नाम लिखूं।
कहीं मीटिंग में अटेंड कर रहा होता हूँ तो मेरे तय जो जिम्मेदारी है मुझे जो बोला गया है कि आपकी ये भूमिका है, आपको ये ये करना है। जैसे कल हम बताओ एक मीटिंग में थे तो हम बैठ के अपने पॉइंट्स, वहाँ पे सौ चीज़ें तय हुई, पाँच हमारे माथे आई, तो वो आप हमसे शादी खाना डिस्कस कर लो, हम बगैर कागज़ कलम नहीं शुरू करेंगे। तो मेरी आदत में कलम शुमार है, कोई दिन ऐसा नहीं होता जिस दिन कलम ना चले। ये ज़रूर होता है कि वो तीन या दो कलम जो मैं लेके चलता हूँ उनमें से एक ही कलम चल रही होती है। एक दिन दिल आ गया कि नहीं आज काले से लिखा, काला चल रहा है।
जो बात आप कह रहे हैं सही मैंने भी महसूस की जैसे जब स्ट्रक्चर आप बना रहे हों ब्रेन स्टॉर्म कर रहे हों व्यवस्था बना रहे हों तो हाथ से करने में लिखने में मैं भी सहजता महसूस करता हूँ। पर जिसको लिखना कहते हैं कि अब मैं लिखता हूँ बैठ के वो तो छूट गया है।
हाँ, तो लिखना भी होता है साथ में, क्योंकि हम हर चीज़ के बुलेट पॉइंट्स,
हम्म। नहीं नहीं मतलब मैं क्रिएटिव राइटिंग आर्टिकल राइटिंग उसकी बात कर रहा हूँ कि तो अब हाँ वो तो अब नहीं।
आर्टिकल राइटिंग टाइप करके होती है, वो कलम से नहीं होती। लेकिन आज तक मैंने कोई कविता टाइप करके नहीं लिखी।
कभी लिखते हैं घर वर पे जाके। अच्छा।
हमारे मतलब मेरी सौ से अधिक कविताएं हैं, हर कविता कलम से ही निकली है, पेंसिल से निकली है। रेस्टोरेंट में बैठे बैठे टिश्यू पेपर तक पे कविता लिखी है, क्योंकि वहाँ कोई कागज़ नहीं है, लेकिन टिश्यू पेपर कोई बंद दिमाग में आ गया, अच्छा लगा। प्रेस क्लब में दो तीन कविताओं के मुक्तक जो है वहीं पे आए हैं बैठे बैठे।
हम्म।
परिस्थितियाँ ऐसी होती हैं कि कभी हो जाते हैं आप। तो ऑलिव ऑयल में बहुत खूबियाँ हैं ना भाई।
हम्म।
रसरंजनोपरांत।
हाँ, तो रस रंजन के बाद में रक्त रंजित कविताएं लिखना ये कौशल है। तो वो किया गया, तो वो कलम हमेशा रहे। तो जो मेरी क्रिएटिव राइटिंग आप जिसे कह रहे हैं, और मैं जब भी सोचता हूँ कि मैं जीवन में अपने आगे चल के कभी कहानियाँ लिखूंगा, उपन्यास लिखूंगा, मैं कभी भी लैपटॉप नहीं लिखता हूँ।
हम्म।
मुझे हमेशा कलम कागज़ दिखता है। ए फोर साइज पेपर का एक रिम दिखाई देता है, इनमें सब में नंबर पड़ा रहेगा और मैं उसको लिखूंगा। फिर एक आदमी उसको, अब एक चीज़ मैंने और की है कमाल की, ताऊ से देख के सीख ली है कि आजकल मैं मीटिंग ले रहा होता हूँ तो मैं अंग्रेजी में पॉइंट्स बनाता हूँ, उसके बाद अब उसको ऑफिशियली मेल पे डालना है या लोगों को भेजना है, तो मैं वो कागज़ किसी को अब मतलब भेजने के बजाय व्हाट्सएप पे फ़ोटो खींच के मैं अपने फ़ोन का कैमरा ऑन करता हूँ, गूगल लेंस में जाता हूँ, उससे उस तस्वीर, उस कागज़ को देखता हूँ, कागज़ उसमें लिखी हुई सारी चीज़ें, और मैं अधिकतर अंग्रेज़ी में लिख रहा होता हूँ, तो वो सारा कॉपी करके वो उसको हम कमांड देते हैं कॉपी टेक्स्ट, वो पूरा टेक्स्ट कॉपी कर देता है, वैसे ही बुलेट पॉइंट्स में उसको लिखता है।
तो वो कॉपी करके आपको दे देता है।
बहुत तमीज़दार है।
शोइंग ऑफ योर पिक्सल
तो उसको फिर खटाक से व्हाट्सएप पे सेंड कर देते हैं। अभी आजकल बहुत आराम हो गया। और एक चीज़ क्या किया है व्हाट्सएप ने? लोगों को और अरझाने के लिए। अब आपको किसी वो अपनी पर्सनल डायरी की ज़रूरत नहीं है। व्हाट्सएप में एक ऑप्शन आ गया है सेंड टू your self
खुद को।
हम्म।
ना, स्वयं को संदेश भेजो।
कोई दोस्त नहीं है आपका।
हाँ खुद को भेजो।
खुद को भेजो।
तो उन्होंने कहा जब कैमरे से सेल्फी ले सकते हो तो संदेश क्यों नहीं हो सकता है?
ये उन लोगों के भारत के लोगों के लिए बहुत हमारे मन में हगने की बहुत इच्छा होती है और लोग जो है दोस्तों वाले ग्रुप में भेज देते हैं। उनके लिए है। ये भाई निवारण कर ले।
हाँ।
नहीं ताऊ इस पे अभी मतलब हमको केतन ने बताया वो सारा सब्ज़ी का हिसाब इस पे लिख रहा है क्या क्या लाना है।
हम्म।
कि जैसे भूल ना जाए कि गए थे अदरक लेने और फिर कुछ कुछ और चीज़ें पसंद आ गई कि आप प्याज दे दो सागा दिख गया कुछ और जो लेना था भूल ही गए।
हम्म।
या दूध उठाना बहुत ज़रूरी था वो भूल गए बाकी सब लेके आ गए। अब दूध के लिए केवल ठंडी में बाहर कौन जाए?
हम्म। हाँ लिंक्स लोग सेव रख रहे हैं नोट्स लिख रहे हैं।
तो वो कागज़ इतनी बड़ा कागज़ का पर्ची लेके चलने की ज़रूरत ही नहीं वो खुद को व्हाट्सअप कर दिया है दस आइटम और जाके दुकान पे बोलते चले गए पल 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 अपना हो गया।
उसके लिए बहुत अच्छा एक ऐप है मैं रिकमेंडेशन देता हूँ कीप।
गूगल कीप।
हम्म।
आप उसमें अगर लिस्ट बना दें तो आप उसमें लिस्ट को हटा भी सकते हैं। जैसे टैप कर दीजिए ये खरीद लिया तो हट जाता है वहाँ से।
हम्म।
फिर फोकस में सिर्फ़ तीन चीज़ें रहती हैं जो आपको नहीं मिली अभी तक। वो बहुत अच्छी
हम्म।
तो हम अपने रिकॉर्ड सब कीप में रखते हैं लेकिन जब आप व्हाट्सएप पे हैं ही तो बहुत दूर जाने की क्या ज़रूरत है?
चीज़ है।
हम्म।
तो वहीं पे खुद को भेज दिया।
वो जो कुप्पी होती है जिसमें तेल डाला जा, जाता है फनेल बोलते हैं ना उसको हमारे यहाँ कीप भी
हम्म।
हम कुप्पी ये
बोलते हैं।
हाँ हाँ कीप बोलते हैं उसको।
समझते की कुप्पी।
कीप भी बोलते हैं उसको हाँ।
हम्म।
अच्छा खैर ताऊ आप कलम मतलब मैं कलम हम प्राचीन युग में जाएँ जब सरकंडे की होती थी या नहीं उससे पहले सरकंडे वाली यूज़ की है?
मैंने यूज़ किया है।
हम्म हम लोग को भी यूज़ कराया गया है।
हम्म।
वो हाथ की लेखनी के लिए बेसिकली
लकड़ी की सलेट सरकंडे की कलम खड़िया की वो इंजेक्शन की शीशी में भरी हुई घुली हुई खड़िया। का इसी से लिखो बड़ा बड़ा लिखो तो का लिखने का तमीज आएगा सुलेख बनेगा।
सुलेख के लिए वो अच्छा होता था जो कि उसमें हाथ रख के नहीं बल्कि आप ऐसे भी कर सकते थे। उससे उससे क्या हुआ मैं चित्रकारी में और इन चीज़ों में मेरी इच्छा बढ़ी फिर मैं कैलीग्राफी करने लगा तो वो सब शौक अब नहीं रहे।
हम्म।
बाबा हालाँकि बीच बीच में पोक कर देते हैं कि क्यों नहीं करते।
हम्म।
नहीं कह रहे हैं कि शौक नहीं रहे आप ताऊ की टेबल पे किसी भी दिन चले जाइए। इनके आसपास कुछ ना कुछ कागज़ पड़े होंगे या कोई मैगजीन है उसी का पिछला पन्ना है कोई डायरी है उसका आखिरी पन्ना है और उसके ऊपर ये कोई चेहरा कोई कैलीग्राफिक राइटिंग पर्शियन स्क्रिप्ट कुछ कुछ तो जो उसमें गए हुए थे सामने योगी आदित्यनाथ का इंटरव्यू चल रहा है तो योगी आदित्यनाथ का कैरिकेचर इनको पता नहीं कि ये कब बना चुके हैं लेकिन उन्होंने बना दिया।
हम्म।
और उसका छोड़ के चल भी दिया उसको फोल्ड करके हम रख लिए।
मैं ये सब करता था। कलम का एक फ़ायदा है। जैसे अभी ना मेरे जीवन में चूँकि बहुत सारा काम टाइपिंग ने ले लिया है बाबा की तरह मैं कविताएँ जो है आईपैड पे लिखता था है ना? मैं कागज़ पे नहीं लिखता था तो वो तो नहीं हुआ पर जैसे उर्दू में कहाँ लिखूं और किसको लिखूं?
हम्म।
है ना? और मैं नहीं लिखूँगा तो भूल जाऊँगा। तो आप मतलब बहुत हास्यास्पद बात है कि मैं अगर गाड़ी चला रहा होता हूँ और कोई आदमी खालिस उर्दू में बात कर रहा होता है या कव्वाली सुन रहा होता हूँ तो मैं उसे लिखता हूँ मन में,
हम्म।
है ना?
उसकी स्पेलिंग और स्क्रिप्ट उसकी।
हाँ, वो मैं लिखते हुए चलता हूँ। हम्म। और नोट्स, जैसे जैसे बाबा हर मीटिंग में नोट्स लेते हैं, वैसे मैं भी हर मीटिंग में नोट्स लेता हूँ।
ये बढ़िया बताए हैं।
और मेरे नोट्स अगर देखोगे तो उर्दू में होते हैं।
अच्छा।
हाँ।
देख लो, कर लो कॉपी।
<laughs> तो उससे क्या होता है कि मेरी वो राइटिंग ना बनी हुई है, नहीं तो मैं भूल जाऊंगा, और प्रैक्टिस रहनी चाहिए।
हम्म।
और उर्दू में क्या होता है, कैलीग्राफी का एक अलग मज़ा होता है। तो नोट्स लेते लेते जो बाबा कह रहे हैं ना कि कुछ कुछ लिखा होता है, कुछ कुछ बना होता है, एक्चुअली नोट्स लेते लेते ना कुछ शब्दों को आकार देने का प्रयास, सुंदर दिखाने का प्रयास चलता रहता है।
हम्म।
और बहुत सारे मीटिंग्स बोरिंग भी होते हैं, है ना, जिसमें अपने काम की बहुत कम चीज़ें होती हैं, तो उसमें किसी का नाम कैलीग्राफिक ढंग से लिख लिया,
हम्म।
हम्म हालांकि हमें कैलीग्राफी वाली किट ताऊ को दी, आज तक उसको इस्तेमाल नहीं किया,
ऐसे करता हूँ। इस्तेमाल नहीं कर पाया हूँ, ये इस बात का दुख है
हम्म।
वैसे वैसे धरे हुए हैं।
मुझे।
अ,
लेकिन ताऊ के स्याही के कलम और अपने स्याही के कलम, अभी मैं जुलाई में बनारस सितंबर में गया था तो वो सब कलमों की सर्विस करा लाया हूँ और मुझे देख के रोज़ आनंद आता है कि ताऊ उन्हीं कलमों से लिख रहा है।
बाबा ने क्या किया, मेरे सारे कलम जो है वो जंग खा चुके थे, स्याही सूख गई थी, उसका कोई होप नहीं रह गया था। और ये सब कलमें अच्छी मतलब क्वालिटी की पेन्स हैं।
हम्म।
तो बाबा ने मेरे ऊपर जो वो कहते मजबूत हाथ रखा, उन्होंने कहा मुझे दो, है ना, कुछ नहीं करने होने वाला आपसे। और ये गए, इन्होंने उनकी सर्विसिंग करवाई।
पहले तो यहाँ पे सब जिप और वो निब निकाल करके और
हम्म।
हम्म गर्म पानी में डाला होगा।
हमने गुनगुने पानी में डाल के सबको रखा और रात भर भिगो के रखा, वो पानी एकदम अतिरंजित और ये सब जीप भी साफ हो गई।
हम्म हम्म हम्म।
फिर हम कहे नहीं चलो एक बार और स्पेशलिस्ट को भी दिखा लें।
तो मेरे पास अभी एक चलता हुआ पेन है और चार ऐसे हैं जो कि किसी भी वक्त चल सकते हैं, उसमें सिर्फ स्याही जानी है।
हाँ।
आप उर्दू की बात कर रहे थे ना, जब बचपन स्कूल में था तो मुझे नुक्ते का फ़र्क नहीं मालूम था।
मुझे अभी भी नहीं मालूम है, लिखने में मैं सही लिख लेता हूँ, बोलने में मेरे को नहीं आता नुक्ता।
नहीं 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 मुझे अर्थ भी अर्थ का भी नहीं मालूम था कि अर्थ भी अलग होता है। तो जब मैं सोचता था कि लोग कहते हैं कि इसका सर कलम, तुम्हारा सर कलम कर दूंगा, तो मैं ये समझता था कि सर तो गोल या अंडाकार होता है, तो ये व्यक्ति उसको धमकी दे रहा है कि सर को इतना घिसूंगा कि पेन की तरह पतला हो जाएगा कलम।
कलम हो जाए, ये बात तो सही है।
अच्छा ये हाँ
कलमी आम भी होता है।
हम्म।
अच्छा वो जो कलम अ, फसल की भी तो कलम लगाई जाती है, जैसे आम की कलम लगाई जाती है, है ना, तो वो कौन सा वाला कलम है?
आम की कलम है, सेब की कलम है, अमरूद की कलम है, गुलाब तो कलमी ही अच्छा होता है, देसी गुलाब कलम से ही बनाया जाता है।
हाँ। मतलब वो डंठल उसका, उसी को कलम कहते हैं ना कि
देखिए उसमें कलम में जो थ्योरी है वो ये है कि अगर पौधे में, पौधे का जाइलम और फ्लोएम, जाइलम बाहर की स्किन वाला हिस्सा है, बार्क वाला, और फ्लोएम है उसका अंदर का वुड सॉलिड पार्ट।
हम्म हम्म
फ्लोएम का दायित्व है भोजन उपलब्धि का और जाइलम का काम है जल उपलब्धि का। ये दोनों इंटैक्ट हैं तो उसमें सारी संभावनाएँ हैं कि वो मृदा से चीज़ें अवशोषित करके और अपनी जल उगा लेगा और पत्तियाँ आने लग जाएंगी फोटोसिंथेसिस के लिए।
अपने जड़ उगा लेगा।
तो ये थ्योरी है। दूसरा क्या है कि ये तो जो डायरेक्ट कलम लगती है उसके लिए है। कुछ कलम होती है एक पौधे पे दूसरी कलम रोप करके, तो उसमें क्या होता है कि जैसे आपके पास नारंगी का कोई पौधा है, पेड़ है, उसमें आप एक पेड़ को एक डाल को काट करके उसमें वी बना देते हैं, एक वी कट उसमें देंगे आप, और वी कट देने के बाद में आपने सेब उठाया और सेब की एक डाल को काट करके उसको आपने तीर वाला कलम वाला कट दिया
हम्म।
कलम जैसा सरकंडे को जैसे शार्पन करते थे ना।
हम्म।
और उसको उसमें रख करके वहाँ से उसको अच्छे से रस्सी से बांध करके उसके पास में वहाँ पे आप पॉलीथिन वगैरह लगा करके ताकि वो इंटैक्ट हो जाए।
खोस दिया। पेड़ के भीतर पेड़।
हाँ, तो पेड़ में पेड़, और इस तरह से लोगों ने एक ही जड़ के पौधे में अस्सी अस्सी वैरायटी की चीज़ें और पत्तियां और फूल पैदा किए हैं।
विनोद कुमार शुक्ल लग रहे हैं।
और हाइब्रिड ऐसे बनते हैं।
हम्म।
हाइब्रिड जैसे ही बनता है।
वाह ये बिल्कुल मैजिकल रियलिज्म है ये।
हाँ, ये हुआ है, मतलब लोग, और इसको लोग लंबे समय से करते आ रहे हैं।
हाँ हाँ करते हैं लोग।
तो आप देखेंगे कि वो कहते हैं ना कि बोया पेड़ बबूल का आम कहाँ से होए, अबे कलम लगा।
हो सकता है। हम्म हम्म।
ये एक आम में थोड़ा बबूल का टेस्ट आएगा।
हाँ,
अच्छा जो कलम शुरुआत में हमारी जो पहली कलमें थी मेरे समय में वो थी रेनॉल्ड्स सेलो ग्रिपर इस तरह की।
रोटोमैक नहीं थी।
रोटोमैक भी थी।
और बाय द वे आपके ये जो साइड बंस है
हाँ हम्म, इसको भी कलम ही कहते हैं।
हाँ, खत कलम,
कलम ही कहते हैं।
हम्म, खत। ये खत है ना बिना बिना नुक्ते वाला होगा शायद ये तो खत।
खत भी बोलते हैं। हाँ, खत है ये सीधे, खत, खत नहीं, तुम्हारे खत में ना एक सलाम।
हाँ खता वाला नहीं। हाँ। <laughs> मैं खत में जलाता कैसे?
<laughs>
हम्म।
वैसे मास्टरों मर गए, मास्टरों का शगल होता है कि वो खत खत उचारे, है ना, क्योंकि यहाँ से उठाओ ना बच्चा उठ नहीं रहा है, क्या अरे मास्टर यहाँ उठी है नहीं तो पकड़े खड़े एकदम, तो जहां तक ले जाए वहां तक जाएगा।
हम्म खतों को हाँ वहाँ से। तुरंत खड़ा हो जाता है।
मास्टर अगर बारह फीट के हो,
रेजिस्टेंस इज़ पेनफुल
एक ये और ये गुद्दी के बाद ये यहाँ वाला जो होता है पीछे चिरका हुआ, ये बहुत चिरकता है।
हम्म। हम्म।
तो कलम का जो पूरा का पूरा मामला है, आप देखिए कि कलम में आ, मोर पंख या पक्षियों के पंखों का बहुत इस्तेमाल हुआ।
हम्म।
और उसकी वजह यह थी कि उसको हल्का सा आप एक नाइफ से आपने कट मारा तो वो आगे से क्योंकि कोन जैसे हो जाते हैं और पर का जो निचला हिस्सा है जो शरीर से जुड़ा हुआ होता है जिससे आप लिखते हैं पर के रेशेदार हिस्से से आप नहीं लिखते हैं पर के उस पॉइंट से लिखते हैं जिस जो शरीर से जुड़ा हुआ होता है क्योंकि वो थोड़ा ठोस है वहाँ पे रेशे नहीं है तो हैंड राइटिंग खराब नहीं होगी।
नुकीला। हम्म।
उसको हल्का सा कट मारते थे तो केवल वो कोन ही नहीं बनता था वो कैपलरी खुल जाती थी।
इंक एब्जॉर्ब कर लेता था ऊपर तक।
और वो कैपलरी का एक सिद्धांत होता है ना आप बाल्टी में एक पाइप डालो तो पाइप में पानी का लेवल बाल्टी के पाइप के लेवल से हमेशा ऊपर होगा।
हम्म। हम्म।
वो केशिका का जो सिद्धांत है कि ट्यूब में हमेशा वाटर लेवल ऊपर जाएगा तो वो पर की जो कैविटी है वो स्याही अपने में रख लेती थी। और आप लिखते आते थे तो धीरे धीरे रिस्क करके तो आप ऐसा होता था कि ऐसा नहीं कि हर शब्द पे आपको दो बार डुबोना है।
हम्म।
आपने एक बार डुबोया उसके बाद में आप एक वाक्य डेढ़ वाक्य लिख सकते हैं जब आपको लगे कि खत्म हो रहा है फिर से।
सरकंडे में कैपिलरी थ्योरी चलती थी।
हम्म।
सरकंडे में कभी थोड़ी चलती थी।
लेकिन उसमें थोड़ा इंक ज़्यादा यूज़ होती होगी ना जब डुबो के लिखते थे।
हाँ ऑब्वियसली।
हम्म।
हाँ तो वो बड़े फॉन्ट में भी लिखना होता है।
हम्म।
और ये छोटे फॉन्ट की थ्योरी अब आई है क्योंकि दुनिया हमेशा से चश्मे नहीं लगा रही थी और चीज़ें बड़ी बड़ी ही लिखी जाती थी। आप पुरानी पांडुलिपियों को देखें तो उनका फॉन्ट साइज़ बड़ा है।
जो इवन कैरिकेचर तस्वीरें बनाई गई हैं तुलसीदास की वेद व्यास की लोगों ने जो बनाई हैं उसमें वो पंख से लिखते हुए दिखाए गए हैं और फॉन्ट भी बड़ा है।
हाँ।
जो उस कैरिकेचर उसमें भी तो उस तस्वीर में भी फॉन्ट बड़ा दिखाया है।
हाँ वो तो कैरिकेचर में फॉन्ट इसलिए बड़ा है ताकि आप ये देख सकें कि वो शुभ लिखा हुआ है।
और भाई साहब एक ऐसा है ना कि एक पन्ने में एक एक सेंटेंस लिखा जाता था।
हम्म।
जिस साइज़ का हमारा पन्ना है ना उस उसका ताम्रपत्र या कुछ हो
हम्म। बिल्कुल तो केले के पत्ते पे या बाँस के पत्ते पे बाँस के पत्ते पे बहुत लिखा गया है।
एक एक सेंटेंस। हम्म।
बाँस का जो छिलका होता है बाँस का पत्ता ऊपर वाला नहीं बाँस की जो गांठ होती है नीचे उसके ऊपर एक बड़ा पत्ता आता है कवर जैसा।
हम्म। हम्म।
तो उसको निकाल करके सूखे पत्तों को और उनके ऊपर लिखने का काम होता था। तो पहले शुरुआत के कागज़ यही थे वो बाँस के पत्ते या केले का पत्ता सुखाया हुआ केले का तना बहुत इस्तेमाल होता था लिखने के लिए।
हम्म।
उसको काट लिया केला गिर गया है और उसके बाद में उसको सुखा लिया फिर उसके ऊपर लिखने का काम होता था। उसके बाहर वाले साइड पे अंदर वाले पे नहीं। स्पॉन्जी रहता था इसलिए जल्दी ब्रेक नहीं होता था।
हम्म।
ऐसा नहीं होगा कि वो टूट जाएगा। तो ये सब खूबियाँ थी ये जो आपके शुरुआती कागज़ थे जब एक्चुअली में एक्चुअली कागज़ बना नहीं था।
हम्म।
चीन में कागज़ बनने से पहले के कागज़ हैं ये। और कपड़े जैसे जैसे आदमी ने बनाना शुरू किया फिर किया उसका फिर कपड़ों पे लिखा। तो बहुत सारे संदेश बहुत सारी चीज़ें कपड़ों पे ही लिखी जाती थी कि वीविंग करके एक चीज़ बन गया है एक इवेंट टेक्सचर मिल गया है और उसमें सबसे ज़्यादा सुविधाजनक ये है कि अगर वो भीगे नहीं तो उसको कुछ नहीं होने वाला है।
हम्म।
और उनको फिर कैरी करने के उसी तरह के चैम्बर बनते थे मेटल के, कि उसमें रोल किया अपना, तहाया, चौपरता और उसको अच्छे से चीज़ों में लपेट लपाट करके अपना
रोल करते थे वो।
हम्म।
मज़बूत हो गया।
अमीर लोग रेशमी कपड़ों में,
अच्छा आप हम्म।
हाँ संदेश अभी भी आप देखें थे पुराने धारावाहिकों में और उन सब में
गरीब लोग सादे कपड़ों। हाँ।
हम्म।
कि वो संदेश कोई कपड़ा खोलेगा। अब तो शादी ब्याह में इस तरह से चल गया है।
हम्म राजा के यहाँ जो जो हम्म।
मुनादी पीटने वाले अपनी तरफ़ से दस तरह के विशेषण ना लगा दें राजा के आदेश में या उसको लाइट ना पढ़ें, इसलिए लिखित मुनादी दी जाती थी कि आपको यही पढ़ना है।
हम्म। हम्म।
सुनो सुनो सुनो।
अच्छा ये ये काम राजा बहुत पहले से कर रहा है।
हाँ राजा हमेशा से आपका कंटेंट कंट्रोल करता आ रहा है।
राजा का नाम लगभग पंद्रह शब्दों के बाद आना चाहिए।
हाँ।
पंद्रह विशेषण पहले आने चाहिए।
हम्म।
नहीं, और कंटेंट कंट्रोल करना जो है ना, वो राजा की आदत हमेशा से रही है। नैरेटिव वो सेट करेगा, आप नहीं। तो जो लोग कहते हैं कि क्या हो रहा है, हम कहते हैं ना ना, होता है यार भाई साहब।
वो वो आप दुकान पे जाके स्याही भरवाएँ मतलब?
कभी चौरासी, नब्बे, बानबे के दस पैसे में स्याही भरवाए हम।
हम्म।
दस पैसे में fountain pen में स्याही भरी जाती थी।
हम्म। बहुत बाद में हुआ मतलब मेरे मुझे अपनी याद है कि मैं हम स्याही की शीशी घर पे रखने लगे नहीं तो पहले शुरू में एकदम जाते ही थे।
हाँ लेकिन हमने ये पाया कि जो स्याही हम लोग भरवा के लाते थे वो अच्छी नहीं होती थी।
हाँ वो अच्छी नहीं होती थी।
वो एक लीटर वाली स्याही की एक बोतल आया करती थी जो आठ दस रुपए की उसकी कीमत होती थी और वो बहुत घिनास्टिक टाइप के मतलब वो कचरे वाली स्याही होती थी। उसमें नीचे गाद भी बैठता था, रेत बैठता था उसमें और निब को वो चीज़ खा जाती है।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए देखिए स्याही का जो मार्केट है, जैसे वाटरमैन किंग जो है, उसकी खूबी क्या है, वो कितनी भी सूखेगी उसमें दाना नहीं पड़ेगा।
दाना नहीं आएगा। आपके निप पे भी दाना नहीं बनेगा।
और उसमें दाना, और उसमें अगर दाना नहीं आएगा तो आपका कलम खराब नहीं होगा, क्योंकि बाल से भी कम जगह होती है उसकी जेब और निब में, जिसमें से स्याही का आदान प्रदान हो रहा होता है।
हम्म।
हम ज़्यादा बात स्याही वाले कलमों की कर रहे हैं क्योंकि वहीं से शुरुआत हुई कलम की, और अभी भी मैं स्याही वाले कलम से, मतलब आपको
हम्म।
सर, कलम जो है ना, वो स्याही वाली होती है, बाकी सब पेन होते हैं।
जानकर ताज्जुब होगा कि स्याही वाला ही होता है, बाकी पेन है। <laughs> पेन है सब। हैंड राइटिंग खराब करनी हो तो रेनॉल्ड्स पकड़ा दीजिए हाथ में, रोटोमैक पकड़ा दीजिए या जेल पेन पकड़ा दीजिए। जिसने कभी नहीं लिखा ना उसका भी हाथ चलने घसीटे राम की तरह गड़ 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 गोल गोल जलेबी बनाते हुए हलवाई की तरह एकदम आप चुआते चले जाएँगे मैदा ना कड़ैया में, उस तरह से लिखाइए।
हम्म। नहीं हमारे एजुकेशन सिस्टम में जब से ये लॉन्ग फॉर्म सब्जेक्टिव आया ना तब से ये बढ़ गए कि लंबे लंबे आंसर्स लिखने हैं समय कम है।
अरे भैया हम सोचो कि हाँ अभी लॉन्ग फॉर्म कम हो गया है, पहले और भी लंबे उत्तर लिखे जाते थे। मैंने अपनी हाई स्कूल की, इंटरमीडिएट की, ग्रेजुएशन की समस्त परीक्षाएँ अपने जीवन में स्याही के कलम से लिख के दी हैं।
Aaj Tak का रिकॉर्ड है हमारा, Aaj Tak का नहीं, चैनल का नहीं, मेरा। आज तई का ये मेरा रिकॉर्ड है कि <laughs> मैंने अपनी सभी परीक्षाएँ, हाल फ़िलहाल में भी दी गई परीक्षाएँ, सब मैंने स्याही वाले कदम से ही बरती हैं।
सिरिंज से बाद में सिरिंज वो जो इंजेक्शन की बच जाती थी।
इंजेक्शन से मैंने बहुत दिन टैंक भरा है, क्योंकि इंजेक्शन से निकाल के वो करने में फिर पेन की गंदगी नहीं मचती थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा क्या है कि अपने को मज़ा आता था कि नहीं, हम कुछ डॉक्टरी वाला काम कर रहे हैं, है ना?
हाँ ये मेन चीज़ ये थी।
क्योंकि पेन को पोछो या सिरिंज को बाद में पोछो, पोछना तो पड़ेगा, है ना?
हम्म।
ऐसा तो है नहीं कि सिरिंज से स्याही भरी, उसके बाद में सिरिंज आपने ऐसे रख दी, पोछना पड़ेगा नहीं, जहाँ रखोगे वहाँ दाग पड़ जाएगा, क्योंकि सिरिंज के मुंह में स्याही लगी हुई है, तो वो भी पोक्यूपाइन की तरह कहीं पोक देगा।
हम्म।
<laughs> तो वैसे एक चीज़ है ताऊ, पोक्यूपाइन के दाने का, कांटे जो हैं उनको कलम में अच्छा यूज़ हुए हैं वो,
कलम में यूज़ होते थे बहुत। यूज़ होते।
उनसे बढ़िया कलम बन सकती है।
हम्म।
तो इस तरह से पक्षियों के पंखों से शुरू होकर के और फिर वो इवॉल्व हुआ जो पहले शुरुआती फाउंटेन पेन है वो एग्जैक्टली पक्षियों के पंख जैसे हैं, लेकिन वो मेटल के हैं। उनकी एक लेंथ है तीन चार इंच की, आगे उनमें बहुत बारीक कैपिलरी है, पकाने की जगह को उन्होंने थोड़ा मोटा रखा है, तो वो शेप उसको ऐसे करके एक निब जैसा पेन होता है उस तरह का शेप दे करके, और फिर ऊपर पकड़ने की जगह मोटी है और पीछे उसमें कैविटी है जिसमें कि आप दो चार पंख घुसेल के रख सकते हैं।
हम्म।
पंख रहते थे मेटल के बने हुए बहुत सुंदर काम किए हुए पीछे पंख जो हैं वो पेन में होते थे।
पीछे पंख लगे रहते थे, तो वो चार इंच का कलम कहीं खो नहीं जाए, वो पर लगाने से एक ब्यूटी आती थी और वेट नहीं आता था।
हम्म। हम्म।
तो लेंथ है, इजी टू फाइंड वाला मामला है, टेबल पर रखा हुआ है, पंख लगा है तो तुरंत दिख जाएगा, और बहुत लाइट है क्योंकि पर का कोई वेट नहीं है।
हम्म।
तो बहुत साइंटिफिकली कलम बनाया जिन्होंने, शुरुआती कलम बनाया पहला।
हम्म। जब रिफिल वाली बॉल पेन की तरफ स्विच हुए तो किस तरह के बिहेवियरल चेंजेस आए? जैसे अब ये तो जब पहले क्या था, स्याही भरते हुए लगता था कि यार हाथ गंदे हो जाते हैं, कपड़ों पर भी लग सकती है, अगर लीक हो गया पेन उसकी बड़ी समस्याएं थी कि लीक हो गया।
पंद्रह पैसे की रिफिल आती थी जो छुटकई रिफिल होती थी, और तब वही स्टैंडर्ड रिफिल होती थी। उसमें डॉट पेन की, बॉल पेन की, डॉट पेन भी उसको हम लोग कहते थे।
आप ये इंक वाले पेन की बात कर रहे हैं या बॉल पेन की? हाँ हम्म। हाँ डॉट पेन भी बोलते हैं।
तो उस वक्त तो डॉटर पेन हमने सुना था, वो मेरे ख्याल से साढ़े चार पाँच इंच की उनकी लेंथ होती थी।
हम्म।
सामने एक उसमें पॉइंट होता था पीतल का, उस पीतल के पॉइंट से ठीक एक इंच बाद है, हाँ, एक लंबा वाला होता था, एक रेगुलर।
उसमें दो ही साइज़ होता था रिफिल का एक लंबा वाला एक रेगुलर।
हम्म।
तो रेगुलर वाला ही सबसे ज़्यादा चलता था।
सरकारी खरीद में रेगुलर वाली ही रिफिल आती थी, छोटी वाली रिफिल आती थी सरकारी खरीद में, और उसमें एक इंच के बाद में दो होठ निकले होते थे। लगता था किसी ने दो तरफ से रिफिल को दबा दिया है। उसका पर्पस होता था स्प्रिंग को रोकने का, क्योंकि बॉल पेन हमेशा स्प्रिंग के साथ लगाया जाता रहा ताकि रिफिल को लिखते समय वो खट खट नहीं हो, गिरे नहीं।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
अगर रिफिल आप सीधे डाल देंगे और खटके में जरा भी गुंजाइश है तो वो बार बार हिलती रहेगी या फिर बहुत टाइट रहेगी।
हम्म।
स्प्रिंग क्या करता था, लिखने को लाइट कर देता था। और ये जो शॉक प्रूफ टेक्निक रिफिल की आई, इसने राइटिंग को ट्रांसफॉर्म कर दिया, क्योंकि इससे आपकी गाड़ी स्मूथ हो गई, आपकी कलम में लग गया शॉकर और अब आपकी ड्राइविंग हो गई स्मूथ।
हम्म।
तो एक बहुत ज़रा सा छर्रा एक पीतल की आधे सेंटीमीटर की एक कैविटी में रखा हुआ है, जो एक प्लास्टिक के रिफिल से अटैच है, और उस रिफिल में बहुत गाढ़ा इंक का वो पेस्ट भरा हुआ है, केमिकल है, जो बॉल के रोल होने पे रोलर की तरह लिखने का काम करता है।
हम्म।
तो वहीं से वो आया बॉल पेन।
वो जो बॉल है ना, चूँकि वो बॉल किसी भी दिशा में जा सकता है, इसके चलते लिखना,
हाँ।
हम्म।
लेखनी खराब हो गई।
हाँ।
कलम में एक तमीज़ होती थी,
हम्म।
बिल्कुल।
चूँकि उसको दूसरी दिशा में चलाओगे तो उससे जो नवाए सरोश नहीं निकलता था, नवाए शैतान निकलता था, ठीक है?
<laughs>
तो वो खरखर खत्म हो गई और ये बड़े स्मूथली चलने लगा।
हम्म। एक वो हम्म उसमें आप
स्प्रिंग ने बहुत खराब किया इसको, और वहां से फिर वो खटका शुरू हुआ,
हम्म।
हाँ।
पेन को दबा के टिक, हाँ टिक वाला, हाँ।
टिकचुक टिकचुक कलम उसको टिकचुक कलम बोलते हम्म।
और लोगों को बीमारियां हुई हैं, जैसे मोबाइल एक डिजीज़ है ना, वैसे बॉल पेन एक डिजीज़ की तरह था।
हम्म। हम्म।
लोग एंग्जाइटी में पेन बार बार खट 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 करते रहते थे।
हम्म।
एक तो पतला सा ताऊ, एक लंबा पेन आता था जिसमें वो जो उसका खोसवा होता है, उसका नहीं कांटा जो जेब में फंसाने वाला, उसी को दबाने पे ऊपर जाता था खटका।
हाँ हाँ हाँ।
हम्म।
उसको तो लोग, क्योंकि वो पास
ऊपर से करते थे,
दबा
में है,
नीचे से
के उछालते थे
तो वो
पिचकाते थे।
हाँ।
सिंगल थंब में एक्शन था, वो ऊपर दबाया खटाक, ऊपर दबाया खटाक।
नहीं उसमें उसमें एक लड़ाई भी होती थी कि जब वो जाता था तो टेबल पे डायगनली दो लड़के अपना वही पेन लेके लड़ाते थे। <laughs> इधर से उधर से।
फिर आया एक ट्रांसपेरेंट होता था, उसमें चार कलर के वो होते थे।
हाँ, चार हो, पहले वो वाइट आया था, फिर वो ट्रांसपेरेंट हुआ, तो उसमें उसकी आंत वांत सब दिखती थी,
हाँ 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 फिर हाँ दिखती थी और चार कलर के उसमें
काला, लाल, नीला और हरा।
हरा। हम्म।
एक को दबाएँ दूसरा ऊपर चला जाता था।
हाँ।
और जो हरा कलम से उसी से मैंने हरे कलम से पहली बार लिखा और तब मुझे लगा कि प्रधानाचार्य बना जा सकता है इतनी बड़ी बात
इतना भी दूर नहीं है ना, अति दूर है।
हाँ हाँ। हाँ तो ग्रीन वो था वैसे रेड और ग्रीन से लिखने का चार्म तो था स्कूल में कि मौका नहीं मिला।
हाँ, लेकिन ये जो आप कह रहे हैं कि ये तीन कंपनियों ने कलम ट्रांसफॉर्मेशन में, उसके पहले मैं कैमलिन के पेन याद करता हूँ, चेलपार्क के पेन याद करता हूँ, पायलट के पेन मुझे याद आते हैं।
पायलट पेन हाँ। पायलट लग्जरी थी।
आ, एक हाँ, आ, एक किंगडम करके एक पेन कंपनी थी।
हाँ।
बनारस में एक पेन की बहुत पुरानी दुकान है आज़ादी से पहले की, उसका नाम है पेनको, गदौलिया में है।
हम्म।
उन्हीं से मैं अपने पेन when ठीक कराता हूँ। दुनिया के किसी भी कोने के कलम उनके पास हैं, मतलब दो दो तीन तीन लाख रुपए के कलम भी रखते हैं। और उनकी दुकान की खूबी ये थी, जब मैं बी एच यू में पढ़ता था तो उन्हीं से कलम वगैरह लेता था। उस दुकान की खूबी ये थी कि कोई पेन आपके पास है जिसका कैप गुम हो गया है, या कैप का उसका हुड्डा टूट गया है, या चटक गया है उसकी कैप, किसी दिन किसी का पैर पड़ गया और चटक गई है, वो हूबहू उसको तराश के, चाहे तो सींग से, चाहे प्लास्टिक से, चाहे फाइबर से, चाहे मेटल से, उसका कैप बना देंगे।
हम्म।
कोई भी दुनिया का कलम उनके पास लेके चला जाइए, उसको वो चला देंगे। तो ये खूबसूरत दुकान है, जाने लायक।
हम्म।
मतलब जो लोग बनारस जाते हैं मैं उनसे कहता हूँ पेन को भी जाना।
हम्म।
तो ये पूरा एक, और पेनको का अपना ब्रांड था और वो पेन सप्लाई करते थे देश भर में। धीरे धीरे फिर उन्होंने पेन बनाना बंद कर दिया, वो केवल पेन बेचने के उसमें है। जिनकी दुकान थी अब वो नहीं रहे, उनके पुत्र साहब बैठते हैं, उनको पता है कि आज के समय में कलम कैसे बेचनी है।
हम्म।
तो लैमी का जो पेन आपको कनाट प्लेस में नहीं मिलेगा, वो पेनको की दुकान पे बनारस में मिल जाएगा। जर्मनी के जो पेन आपको दिल्ली में नहीं मिलेंगे, वो आपको बनारस में मिल जाएंगे। तो क्योंकि उनको पता है कि यहाँ पे पेन का शौकीन ही आएगा।
हम्म।
मोबला उसको कहते हैं ना, माउंट ब्लैंक जो है,
हम्म।
मोबला।
हाँ, वह पेन रखा थी उन्होंने, मोट मोट पेन एकदम वजन भारी।
हम्म। वो भी गुलाब भाटी भी बोलता है जब उसमें से उसको बोलता है कि <laughs> कहीं पार्टी में गए तो कहता है मो बुला, <laughs> मोना बुला रहा, मो बुला।
हाँ।
मेरे पास दो है, मैं एक फाउंटेन और एक रोलर वाला, दोनों यूज़ नहीं करता हूँ क्योंकि वो हो गया कि मोबला है,
हम्म।
हम्म।
रखा ही रहा हुआ है, उसको कभी मैं
हम्म। अच्छे पेन्स के साथ ये होता है कि ज़्यादा लिख नहीं पाते हैं उनसे।
नहीं, हम आपके घर आते हैं जल्दी, आप बता दिए हम जल्दी घर आएंगे। <laughs> तो सौरभ द्विवेदी बहुत पेन आपके ले गए हैं, कुछ हम ले जाएंगे। <laughs>
एक वो
नहीं, अपना जेम्बे के बारे में तो मैंने निर्णय कर लिया है बाबा कि वो मैं आपके घर में एक दिन जाके रख दूंगा। मेरे यहाँ कोई जुटते नहीं, न वो बजता है जेम्बे।
क्या चीज़? अच्छा, जो टेबल पिटवाई वाला जो वाद्य यंत्र है,
हाँ, वाद्य यंत्र है। पहले बजाता था मैं, अब क्या है कि अभी बजाने लगूँ तो मतलब मोहल्ला भी ऐसा नहीं है कि लोग कहेंगे यार क्या हो गया इसको, इस उम्र में आके कुछ पीटने लगा है रोज।
लेकिन ताऊ लैमी के शौकीन हैं और लैमी का कलम जो है वो जर्मन का कलम है।
हम्म।
और आ,
वो एक तरह से फोक्स वैगन है कलमों का, भरोसामंद है वो, और बहुत महंगा नहीं है, बहुत सस्ता भी नहीं है।
हाँ, वो कलमों का फॉक्सवैगन है। और लैमी की, हाँ, बहुत सस्ता भी नहीं है लेकिन बहुत महंगा भी नहीं है। और लैमी के कलम की एक खूबी ये है कि उसकी निब की इंजीनियरिंग बहुत अच्छी है। हर लैमी केवल एक ही तरह से नहीं लिखता है, वो एक हमेशा एक पॉइंट डिफरेंस में आप उससे थोड़ा सा मोटा लिख सकते हैं, सीधा लिखें और साइड से लिखें तो वो पतला हो जाएगा।
हम्म।
जबकि कई फाउंटेन पेन बहुत ही फाइन होते हैं। हम और ताऊ दोनों ही मोटी निब वाले
मोटे वाले।
हम्म।
पेनों के शौकीन हैं ताकि अक्षर में वज़न दिखाई दे, बिना चश्मे के पढ़ा जा सके उसको।
हम्म।
और लैमी के कलमों का इस्तेमाल आर्किटेक्ट बहुत करते हैं अपनी ड्राइंग्स के लिए।
हम्म।
तो आप अगर किसी आर्किटेक्चर की पढ़ाई वाले फैकल्टी में जाएँगे तो आपको लैमी के प्रशंसक वहाँ पे या लैमी यूज़ करने वाले बहुत सारे बच्चे मिल जाएँगे।
ताऊ let me ask you one thing. आपने कभी रिफिल में पीछे से फूंक मारी है जैसे बंद हो जाता है?
हाँ।
बचपन में ये एक है ना?
अरे रेगुलर चीज़ थी।
रिफिल में केवल फूक ही नहीं मारी है, रिफिल की फूक से हम लोग ड्राइंग बनाते थे।
रेगुलर हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा।
हाँ तो उसका सिद्धांत यह है कि आगे का निप निकाल दिया, क्योंकि आप बहुत फूक मारेंगे और निप नहीं निकालेंगे आगे का तो कई बार वो इंक बाउंस करती है है ना?
तो आगे का निब निकाल के। हम्म। हाँ।
और हाँ तो उसमें क्या होता है कि वो हगनवा कलम हो जाता है है ना?
कई बार होता था लाल लग जाता था यहाँ।
पता लगा कि सवेरे उठे तो देखे कि टट्टी की हिस्स है।
हाँ।
अच्छा रिफिल की टट्टी इतनी चिपचिपौआ रहती है ना, गंधैली कॉन्स्टिपेटेड एकदम, कि वो फिर कलम फिर दोबारा इस्तेमाल नहीं हो सकता है।
हम्म।
तो केवल यही नहीं, आप एक सादे कागज़ पे रिफिल के आगे का वो पॉइंट निकाल दें और उसका उसमें फूक मार के आप इंक को गिरा लें और उसके बाद उसी नली को उसी स्याही के ऊपर रख के फूकते रहें तो मॉडर्न आर्ट बनती थी।
हम्म।
ओहो अब समझ में आया।
तो हम लोग ये एब्स्ट्रैक्ट खेलते थे।
Things you learn only here.
हाँ Renault के पेन की एक चीज़ बहुत कमाल की होती थी, जो हम लोगों ने बहुत खेली है और उसके लिए बहुत जूता खाया है, कि कॉपी में एक बड़ा पेज ले लिया ए फोर साइज़ का और उधर आपकी डी बना दी गई, इधर हमारी डी बना दी गई।
हम्म।
इसको हम लोग रेनॉल्ड फुटबॉल कहते थे। तो यहाँ पे डी पे पेन को रखना है और ऊपर से उसको आगे की तरफ़, नहीं नहीं मारना नहीं है, उसको ऐसे करके छोड़ना है है ना, मतलब उसको गिराना है कि वो लिखता हुआ आगे जाए, है ना।
डंडी पे मारना है। हम्म। ओह अच्छा अच्छा।
तो जहाँ तक आपका लिखता हुआ सीधी लकीर गया, वहाँ के उसके लास्ट पॉइंट, जहाँ धुंधला हो गया या ब्रेक हो गया है वो काउंट नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
जहाँ तक कंसिस्टेंट गया है वहाँ पे फिर एक पॉइंट बना करके गोला बना दिया जाता था कि हम यहाँ तक पहुँचे। फिर वो चलता था कि हम यहाँ तक पहुँचे।
अलग ही अलग ही चक्का फेंक चल रहा है।
<laughs> तो ये होता था कि कौन किसके गोल में पहले पहुँचा।
ये तो अभी भी ट्राई किया जा सकता है इसके लिए बहुत देर नहीं हुई है अभी।
हाँ, और एक कागज़ का बहुत इस्तेमाल होता था, मतलब एक बार गोल इधर उधर का हो
हम्म।
हाँ कई बार कर सकते।
गया, फिर उसका दूसरा शुरू हो गया।
हम्म।
तो हमने पंद्रह मिनट के मैच में छह गोल किए, तुम चार कर पाए।
हम्म।
तो ये है सबसे आ, कमाल की चीज़ें जो हैं वो फाउंटेन पेन से हुई हैं, क्योंकि उसकी इंक ज़्यादा लिक्विड होने की वजह से स्कोप बहुत देती थी।
हम्म।
तो कागज़ को बीच से एक बार फोल्ड कर लीजिए और उसके बाद में उसके ऊपर इंक की ड्रॉप्स बीच में गिरा करके हाँ उसको वापस स्प्रेड करके उसमें आप बटरफ्लाई बनाएँ या उसमें आप एक सद्दी डाल दें सूत
बटरफ्लाई बनाना।
हम्म हम्म।
धागा जिससे पतंग आप उड़ाते हैं वो डाल के और उसको घुमाते हुए खींचें तो वो ऑर्किड जैसे फ्लोरल पैटर्न्स उससे बना
हाँ।
बहुत बहुत खूबसूरत बनते थे।
करते थे है ना?
हम्म।
सबसे ज़्यादा इंक पेन का इस्तेमाल होता था होली के मौसम में या बदला लेने के लिए।
हम्म।
जैसे हमारी क्लास में विद्या मंदिर में एक सुरेंद्र बहादुर सिंह था लड़का उसको हिंदी वाले आचार्य जी ने अमृतलाल जी ने पीट दिया।
हम्म। हम्म।
तो अमृतलाल जी पढ़ते पढ़ते ऐसे पुस्तिका लेकर के जो बच्चों के बीच में जगह होती बेंच के उसमें घूम घूम के पढ़ते थे। तो पढ़ते पढ़ते जब वो अब उधर से आते हुए उन्होंने धीरे को दिया दो तीन <laughs> इसको सुरेंद्र प्रताप को धाड़ धाड़ दो तीन घंटा मन नहीं लग रहा भैया आपका पार पार दो तीन थे एकदम हरियाली कर दी उनकी। उन्होंने कहा कि अब ठाकुर साहब जाग गए <laughs> कि कैसे पार मार दिए सबका। तो वो लाइन के आखिर तक गए इधर वो अपना उसने कहा कि आज छिड़केंगे नहीं आज सीधा पूरा स्नान। ऊपर का हिस्सा खोल के किनारे रखिस और जैसे ही मास्टर जी उसके बगल से आगे गए भच दीस
मैं छिड़कता तो काफ़ी था।
है?
हाँ।
हाँ।
यूँ करके चुप बैठ गए।
ये होता था ये मतलब अगर लड़ाई हो जाए किसी से ऐसी कोल्ड वॉर टाइप की हो जाए आप हाथ नहीं उठा सकते हैं तो आप छिड़क देते थे।
हाँ।
फिर बाद में ये भी कहते थे यार मैं तो हवा में छिड़क रहा था।
वो Aaj Tak चल रहा है कलम से किसी का मुँह काला करने का। महेश भट्ट कभी कोई कभी कोई
हम्म।
हम्म।
कभी केजरीवाल।
बिल्कुल बिल्कुल। केजरीवाल तो खैर इसमें
हाँ।
स्याही फेंक दिया।
हाँ।
जीवन में कभी लिखा नहीं था लड़के ने।
<laughs> इतनी तो कागज़ पर उसने पूरी ज़िंदगी भी नहीं फेंकी।
हाँ कुछ लड़के ने जैसे हॉकी स्टिक कभी खेला नहीं है हॉकी पर गाड़ी में रखी हुई है।
अरे सोमनाथ भारती लाइब्रेरी गया था वहाँ पे कोई दे दी बच्चे से पूरा दबा दी उसका।
हम्म। एक होता है बेसबॉल बैट। इंडिया में बेसबॉल कोई नहीं खेलता लेकिन लेकिन डिक्की उठाओ किसी की पीछे
केवल मार के लिए इस्तेमाल होता है।
हम्म।
से तो वहाँ से आपको मिलेगी।
हमारे डिक्की में एक हॉकी एक बेसबॉल बैट रखा है।
ठीक है। वैसे ही स्याही की बोतलें जो है ना कुछ छात्र संगठन रखते हैं इसीलिए।
हम्म। मुझे ना वो डेफिनेट की तरह बोलने का मन करता है स्याही फेंकने वाला। डेफिनेट जो बोलता था वो वासेपुर में तुम साला स्याही फेंक दिया। <laughs> हमारा फ़ोन काट दिया। स्याही तो मतलब फेंकने की चीज़ तो अच्छा फेंकने से याद आया यूज़ एंड थ्रो भी एक आया था।
यूज़ एंड थ्रो बहुत सारे हैं।
हम्म वो
आ, कलम की टेक्निक में यूज़ एंड थ्रो हाँ तो पायलट भी रिफिल के पर्पज से नहीं आए।
लिखो फेंको उसको कहते थे हिंदी में। नहीं था हाँ हाँ यूज़ एंड थ्रो ही था।
बाद में पायलट की इंक आने लग गई कि अगर आप इतने ही चतुर्दिक हैं क्योंकि हो क्या रहा था हम लोग पायलट खरीदते थे। पचपन रुपए का पायलट का पेन आता था।
हम्म इसमें इंक दूसरी जब पड़ जाती थी बाद में हाँ।
हाँ और वो सफ़ेद रंग का पेन उसमें उसकी आँख नीली निडल जैसा उसका पेन होता था लेकिन निडल क्या उसका मुँह छर्रा बड़ा होता था।
जिसका एकदम जैसे नीडल जैसा जिसका
तो पायलट लिखता अच्छा था बहुत स्मूथ चलने वाला क्योंकि महँगा पेन होता था फाइन लिखता था वो।
फाइन लिखता था थोड़ा हम्म हम्म।
उसमें अंदर जैसे स्केच पेन में होती थी अंदर वो
स्पॉन्ज टाइप
हाँ।
स्पॉन्ज पड़ी हुई उसी तरह से स्पॉन्ज लीड होती थी।
की कुछ हम्म।
तो वो उससे ऑब्जर्व कर करके अपना वो लिखने का काम करता था। जब वो सूख जाता था तो हम लोग क्या करते थे कि हम लोग फिर उसको पीछे से ज़बरदस्ती खींच के दांत से कोच कांच के अपना कैसे कैसे करके निकाल लिया और उसमें इंक डाल दी।
उसमें इंक डाल दिया।
तो इंक अगर आपने एकदम सही मात्रा में तीन या चार बूंद डाली है तो वो मुतहा मुतहा सा पतला लेकिन चलता रहेगा।
हम्म।
लेकिन कहीं वो इंक की मात्रा सात आठ हो गई, ऐसा पेचिस करता था वो, ऐसा पेचिस करता था और सब सफ़ेद कमीजें,
ज़्यादा पड़ गई। हम्म। छेड़ देता था। हम्म।
ऐसा सत्यानाशी मुँहों से, मतलब ऐसा उसको हैजा होता था कि उल्टी भी कर रहा है टट्टी भी कर रहा है, दोनों कैंतीस चालू है।
हम्म।
तो बहुत छीछा लेदर। ये पॉइंटेड बॉल पेन के बाद में और उसके पहले जो डॉट पेन थे आपके एकदम गाढ़ी ये इंक वाले, पायलट की बाय the way ink आती है अभी भी, वो पचास साठ रुपए की आती है, छोटी सी आई ड्रॉप जैसी शीशी, और उसमें से आप दो चार ड्रॉप दबाइए तो वो उसमें चला जाएगा।
अच्छा बस ड्रॉप कर दीजिए।
उसके बाद में जो अभी सबसे ज़्यादा इवॉल्व टेक्निक है वो है हार्ड ब्रश वाली। तो आपके पास पॉइंट है, जिस जिस जिस, जिस टेक्निक से एक्चुअली स्केच पेन के टिप बना करते थे कि स्केच पेन का कोई मेटल का नहीं है, वो रेशे ही हैं, लेकिन बहुत ही कंडेंस चिपकाए हुए रेशे हैं, तो वो सोख रहे हैं और लिख रहे हैं, उसमें भी हाथ कहीं भागता नहीं।
हम्म।
वो एक तरह से स्याही के कलम का एक अति संवर्धित वर्जन है।
हाँ ऑलरेडी
हम्म।
तो आजकल सिग्नेचर वाले पेन आ गए हैं और calligraphy pens आ गए हैं जिनका कोई point one, point two, point three, point four, तो वो सीरीज़ पूरी आजकल आ रही है।
हम्म। जितना महीन चाहें उतना
हाँ, जितना महीन आप चाहें तो, और जितना मोटा आप चाहें तो।
मोटा चाहें। हम्म।
जैसे हम पॉइंट टू पॉइंट मतलब पॉइंट टू वाला जो, अच्छा Reynolds is point four five
अच्छा।
उसमें लिखा ही होता था।
हम यूज़ कर, हाँ उसमें लिखा होता था पॉइंट फोर फाइव, लेकिन हम जो कलम आजकल यूज़ कर रहे हैं वो टू पॉइंट ज़ीरो है।
हम्म। अच्छा।
तो आप सोचिए कितना मोटवार है।
हम्म। वो आ, हम्म।
तो जो लेटेस्ट टेक्निक है वो यही ब्रश वाली टेक्निक पे लोग ज़्यादा गए कि आपकी लेखनी भी रहे सही, आप उसमें वेरिएशंस ला सकें, क्योंकि अब लिखना जो है, आपने जो शुरुआत में बात कही थी मैं वहीं पे ख़त्म करना चाहता हूँ, लिखना अब शौक की चीज़ है, वरना आपके लिखने के सारे काम टाइप होके ही हो रहे हैं, चाहे मोबाइल पे, चाहे डेस्कटॉप पे, चाहे आईपैड पे, चाहे लैपटॉप पे, चाहे मैकबुक पे, आप कहीं भी टाइप ही कर रहे हो।
हम्म। हम्म। हो सकते हैं हाँ। हम्म।
हर जगह आप नंबर डाल रहे हो, टाइप कर रहे हो, तो कीबोर्ड आपका कलम हो गया है।
हाँ वो नेसेसिटी नहीं रही अब। हम्म। हम्म।
इसलिए अब भी अगर कोई लिख रहा है तो उसके पीछे शौक है, और वो
एक
और मैं एक बात रिपीट कर दूँ जो हमने पहले कहा है तीन ताल में कि लिखना बहुत ज़रूरी है।
शौक बड़ी चीज़ है। बिल्कुल।
अगर आपको कुछ याद रखना है तो लिखना बहुत ज़रूरी है। टाइप की हुई चीज़ याद नहीं रहती।
टाइप करने से की याद होती है।
कोई चीज़ समझ आपने बोला ना कि कोई चीज़ समझना हो या समझाना हो तो फिर पेन उठाना पड़ता है।
हम्म।
हम्म।
उससे क्या होता है, आप भी याद रखते हैं आपने क्या ड्रॉ किया था।
हम्म।
सबसे बड़ी खामी आज की शिक्षा व्यवस्था में यही है, जिसमें टाइपिंग इंपॉर्टेंट हो गया है, कि जब आप हाथ से लिखते हैं तो ब्रेन और हैंड का कोऑर्डिनेशन होता है।
हम्म।
क के लिए हाथ अलग घूमता है, ख के लिए अलग घूमता है, ग के लिए अलग घूमता है।
अभी सबके लिए खट हो रहा है।
अभी सबके लिए एक की है। तो आपका क्या हुआ कि पूरी वर्णमाला जो है टक हो गई, तो आपका ब्रेन कमजोर हो रहा है।
नहीं, कीबोर्ड याद हो गया है।
हाँ, और बिना देखे करते हैं, ठीक है, लेकिन आप इतना जान लो कि आपने बहुत कुछ खो दिया है,
कीबोर्ड याद हो गया। अगर बिना देखे लिख लेते हाँ चाय ले आया, दो चाय ले आओ। <laughs> इधर बना रहे
हम्म।
बिकॉज़ हर शब्द अलग तरीके से लिखा जाता था।
मतलब वो कितने घुमाव आपके हाथ लेते थे, वो एक पैटर्न जो ब्रेन का सीखा हुआ था वो चला गया।
और हर हर अक्षर एक स्क्रिप्ट है, एक इमेज है।
यस, वो चला गया।
तो हर अक्षर जो है वो एक इमेज रिकॉल होता है दिमाग में।
हम्म।
जब आप का लिखते हैं तो का कुछ लिखा नहीं है, का दरअसल एक तस्वीर है जिसको आपका दिमाग का पाता है।
हम्म।
इसके ऊपर हम लोग तीन ताल बात कर चुके हैं, पुराने लोग जो सुनवाई सुनवासीय हैं वो जानते होंगे इस बात को।
हम्म। हम्म।
इसलिए लिखते जरूर रहिए और कोई ना कोई बहाना ढूंढ लीजिए लिखने का।
हम्म। नहीं, ये बहुत बढ़िया बहाना मैं दे रहा हूँ। तीन ताल को हाथ से लिख के चिट्ठी भेजिए।
हाँ, बेहतरीन।
और उसकी फ़ोटो खींच के भेज दीजिए।
हाँ, तो लिखो हाथ से, फ़ोटो भेज दो। कहे हम लिख लिया है, बीमा रसीदी टिकट लगाई, स्पीड पोस्ट करी।
जब हमने खून से लिखने का तरीका आपको बता दिया है तो स्याही से क्यों नहीं?
हाँ
स्याही मत समझने वाली बात नहीं, स्याही से लिख देना।
हाँ, तो लिखना है तो खून से लिखो, फोन से मत लिखो। जो फोन से लिख रहे हो
हाँ।
हाँ, बहुत ही
वह कम कह दो। हमारे यहाँ फोन को फोन कहते हैं।
एक हमारे फ़ोन कहते हैं, हमारे पिया गए रंगून किया है वहाँ से टेलीफोन।
फोन।
एक
वो पता है ना क्यों होता है, फोन क्यों कहने लगे उसको? क्योंकि अपन पहले ना यहाँ पे फारसी मतलब अरबिक स्क्रिप्ट में लोग लिखते थे, तो उसमें ओ ऊ सबकी मात्रा एक ही है,
हम्म।
हम्म हम्म
वाव लगाते हैं, ठीक है, तो वो फोन अब पढ़ें कैसे, तो लोगों ने उसको फोन पढ़ना शुरू कर दिया, तो फोन हो गया।
हाँ, टेलीफोन।
हम्म। शुक्र है और कुछ गड़बड़ नहीं हुआ, <laughs> ये तो फिर भी ठीक। लेकिन आप हाथ में पेन दबा करके हमारे एक माट साहब सज़ा देते थे, उंगलियों के बीच में पेन दबा के।
अरे हमारे यहाँ विलियम सर थे, अंग्रेजी पढ़ाते थे।
और
प्राणांतकारी पनिशमेंट होता था वो।
सबसे उत्तम,
दो काम वो करते थे।
no violence and extreme violence together.
William sir हमारे यहाँ अंग्रेजी पढ़ाते थे और उनके यही दो शगल थे, या तो दांते वाला खटकोणी अटकोणी कोई कलम, तब तो रेनॉल्ड नहीं आया था जब हम एकदम प्राइमरी में थे, तो वो दो उंगलियों के बीच फंसा करके और उसको घुमाते थे, तो उसके खटके जय बार घूमते ना तय बार चाबी टाइट होती थी। और लड़का उचर के मतलब आप सोचिए अपना पैर खुद ही लड़का छू रहा होता था, इतना ऊपर उठ जाता था। और दूसरा वो डस्टर से ये गांठी बजाते थे।
हम्म उंगलियों की गांठों पे मार।
मुट्ठी बंधवा करके उंगलियों के जो फोल्ड हैं कब्जे उन कब्जों पे डस्टर से खट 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 खट।
हम्म। बहुत लगती थी भाई।
तेज नहीं मारते थे। तेज मारेंगे तो चोट लग जाएगी। शिकायत करेगा। टक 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 टक। ऐसा छिदरा मास्टर रहे जब हाल है <laughs> एकदम। मार कूट के चक्कर में।
उन्होंने फिगर आउट कर लिया था कितने फोर्स से मारना है क्या कहाँ मारना है।
हाँ। बच्चे पटरी की और रूलर की मार में इतना नहीं डरते थे जितना विलियम सर की क्लास में डरते थे, क्योंकि वो अंतहीन वेदना पीड़ा वाली चीज़ होती थी।
हम्म।
कहाँ दिखाओगे जाके कि क्या मारा है मास्टर ने?
हम्म।
वेरी स्मार्ट
एक एक मेटाफर और फ़िल्मों से आया और वो बड़ा मशहूर हुआ बाद में नाना पाटेकर की फ़िल्म कलम वाली बाई। वो मुझे मतलब आ, मैंने तो बाद में सिनेमा चूँकि मेरी उम्र कम है तो बाद में देखना शुरू किया।
एक पत्रकार का हैंडल भी है कलम वाली बाई।
अच्छा।
हम्म।
मेरे ख्याल से रेखा खान का।
ओके।
तो
नव भारत टाइम्स की एंटरटेनमेंट कवर करने वाली मुंबई की बड़ी पुरानी रिपोर्टर है।
अच्छा। उस वक्त तक ना बाई शब्द जो है वैसे मराठी में और उसके अलग मीनिंग है पर यहाँ आप उत्तर भारत में पूछेंगे बाई तो बाई का मतलब होता है डोमेस्टिक हेल्प जिसको मेड बोलते हैं लोग।
दो मतलब है। बाई का मतलब नाचने गाने वाली है है ना?
हम्म हाँ।
कि तीजन बाई, रसूलन बाई, अख्तरी बाई, है ना?
हाँ।
तो मैडम अख्तर या बेगम अख्तर का नाम आ, पुराने शहरों में पुराने लोगों के भी
हम्म। हम्म।
अख्तरी बाई।
अख्तरी बाई है।
हम्म।
तो बाई है तो जो चालीस साल से ऊपर के हैं वो कहेंगे कि मतलब गावे वाली हैं
हम्म।
अरे जो शादियों में डांसर्स बुलाए जाते हैं
नाचे वाली।
हम्म।
हम्म
बनारस से या मुजफ्फरपुर से तो उनको बोला जाता था हमारे यहाँ बाई नच रही है।
हम्म।
हम्म
तो उसमें कलम वाली बाई ना मुझे एक बड़ा अभिनव प्रयोग उस समय लगा था कि कलम पकड़ा और वो महिला को बड़ा किरदार भी बहुत मज़बूत उसका दिखाया है और जो टकराव हैं उसमें नाना पाटेकर और उनके क्या महिला एक्टर का क्या नाम है?
हम्म हम्म।
डिम्पल कपाड़िया।
डिम्पल कपाड़िया हाँ। तो वो एक इस तरह का कोई आपको फ़िल्मों में याद आता है कि कलम से जुड़ा हुआ कोई और मेटाफर?
फ़िल्मों में मैं कलम देखता था तो सिर्फ़ वही देखता था। ताजिरात
जेम्स बॉन्ड की कलम।
ते हिंद हाँ।
ताजिरात हिंद की दफ़ा तीन सौ दो के तहत
हाँ।
उसके बाद तोड़ दिया जाता था। हम्म।
कह दे बामुशक्कत सजाए मौत मीर
और अक्सर होता था कि एक पूरा एक पूरी सीरीज़ आई थी फ़िल्मों की जो ख़त्म होती थी इसमें सज़ा सुनाया ख़त्म फ़िल्म।
मेरे लिए सबसे मेरे लिए सबसे इंटरेस्टिंग कलम जो है ना वो जेम्स बॉन्ड का कलम था।
दी एंड। हम्म।
जेम्स बॉन्ड सीरीज़ जो फ़िल्मों की रही है ना?
जिससे गोलियाँ निकलती हैं।
नहीं गोली नहीं कलम में कोई द्रव्य भरा हुआ है और वो किसी के साथ मार्टिनी पी रहा है पिला रहा है।
हम्म।
और धीरे से दूसरे के कप में धर के धच्च से दीस दो बूंद कुछ गिरा और दूसरे बनाई लमलेट।
हम्म।
यह तरह की कलम जो है। हम कहते हैं यार ये दो तीन चीज़ों ने बड़ा आकर्षित किया। एक तो ये कि फलाने राजा को जब लगा कि अब नहीं बचेंगे तो अपनी अंगूठी खोले उनमें से जहर था चाट लिया मर गए।
चाट लिए हाँ।
हम कहे यार ये सही है।
हम्म।
अरे पहले मैं सोचता था कि हीरा चाटने से आदमी मर जाता है।
हम्म।
बाद में पता चला कि वो जहर होता था।
तो हीरा हीरा चाट भंडार कोई जाएगा ही नहीं।
क्योंकि वो
हीरा चाट भंडार अगर कोई खोल दे धंधा
आजकल सब चा, आजकल सब चैट जीपीटी जा रहे
<laughs>
हाँ। ठीक है।
बहुत दिन बाद भाई है।
मैं हाँ मैं अभी फ़िल्म हम लोग वो बात करते हैं ना क्या देख रहे हैं। मैं एक फ़िल्म वेब सीरीज़ देख रहा हूँ और मैं थोड़ा देर से देख रहा हूँ। साशा कॉरेन बैरन कोहेन की है
बैरन कोहेन।
हाँ हाँ हाँ।
The spy जो उनको इसराइल से सीरिया
हाँ।
हाँ तो
जासूस बना के भेजा जाता है।
वो बहुत अद्भुत है क्योंकि वो
हाँ।
कोविड कोविड
उस आदमी को देख के हँसी आती थी और वो इतना गंभीर किरदार
हाँ लेकिन रोल किया है हाँ।
बिल्कुल हम कोविड फ़र्स्ट सीज़न में वो उसके सारे सीज़न निपटा दिए थे।
उन्होंने किया है। हाँ। और वो एक सच्ची कहानी पर आधारित है।
तो वो मुझे याद आया कि हाँ हाँ सात हैं शायद सात एपिसोड।
छह एपिसोड हैं और कमाल के सात हाँ।
मुझे वो इसलिए याद आया वो शीशी उसमें खुलता है और शीशी का जो ढक्कन है उसके पीछे एक गोली होती है उसके लिए भी जब वो जाता हो।
बिल्कुल।
ठीक है तो हाँ।
बहुत ही इंटरेस्टिंग है। द स्पाई मैं रिकमेंड कर चुका हूँ लेकिन हम रिकमेंडेशन से बहुत सौ एपिसोड आगे आ गए हैं।
हम्म हम्म।
तो क्योंकि तब कोविड चल रहा था और हम लोग का तीन ताल दोनों साथ चल रहे थे।
हाँ तो तब बहुत सारे और नए लोग नई लिसनर्स थे तो कोई बात हम्म।
हाँ तो द स्पाई ज़रूर देखिए बहुत इंटरेस्टिंग।
अच्छा आप लोगों ने वो देखा क्या उपहार पर जो
हमने देखा थोड़ी बहुत देखी बहुत हमको
देखा देख पाया था वो आप नहीं अभी? उप, उप
क्या उपहार पे जो ट्रायल बाय फायर है
ट्रायल बाय फायर।
फायर हाँ अभय देओल वाली।
आ, नहीं देख पाया हूँ मैं।
अभी तक अच्छा मैंने देख ली मुझे तो अच्छी लगी।
हम्म।
हाँ हाँ उसमें शुरू में शेकी कैमरा यूज़ किया है एक उस स्थिति को दर्शाने के लिए कि पेरेंट्स को पता लगा है कि आग लग गई है और वो
हम्म, हाँ लोग प्रशंसा कर रहे हैं।
हाँ और वो जा रहे हैं वहाँ पे और वो इफ़ेक्ट उन्होंने अच्छे डालने की कोशिश की है और उसको नेचुरली करने की कोशिश की है।
पहुँच रहे हैं। तो उस तरह के कुछ कुछ बहुत अच्छे ट्रीटमेंट है। हाँ। और आखिरी जो उसका एपिसोड है वो आग लगने की घटना का ही दृश्य है। अंदर क्या हो रहा होगा इसकी कल्पना करके अंधेरे में शूट किया गया है और कैसे वो लोग दरवाज़ा पीट रहे होंगे और अंदर क्या हुआ होगा वो उस पर बेस्ड है। देखा जा सकता है छः सात ही एपिसोड हैं शायद उसके।
अब हम कई सारे टैब हमने खोल रखे हम बहुत फंसे हुए हैं आजकल।
हाँ।
नहीं पहले क्या रहता था कि हम एक चीज़ पका के उसको तीन चार दिन में निपटा देना है उसके बाद फिर लेकिन अभी क्या है कि लालच चने से भरा हुआ घड़ा सकरे मुँह वाला बंदर को मिल गया है। उसने हाथ डाल दिया है मुट्ठी में चने भर लिए हैं। मुट्ठी खोलेगा तो चने गिर जाएँगे मुट्ठी नहीं खोलेगा तो हाथ बाहर नहीं आएँगे।
हम्म।
मैंने क्या किया है मैंने मुट्ठी खोलने का अच्छा तरीका निकाला है।
या जो गिलहरी है।
मैं वेलकम देखने लगता हूँ। मैं देखता हूँ यार बहुत सारे ऑप्शन है क्या देखा जाए। वेलकम देखते हैं।
आप एक पेंटिंग ले लीजिए मजनू भाई वाली ना। एक दिनकर की कविता है उस उसके साथ एक ब्रेक लेंगे और वो कलम पर ही है।
हम्म।
और बचपन में ही पढ़ी थी मैंने ये कि जला अस्थियाँ बारी बारी छिटकाई चिटकाई जिनने चिंगारी जो चढ़ गए पुण्य वेदी पर लिए बिना गर्दन का मूल कलम आज उनकी जय।
हम्म कलम आज उनकी जय बोल।
हाँ जो अगणित लघुदीप हमारे तूफानों में एक किनारे जल जल कर बुझ गए किसी दिन मांगा नहीं स्नेह मुँह खोल कलम आज उनकी जय बोल। ये कविता आप चाहें तो पूरी पढ़ सकते हैं।
और मैंने चूँकि मिसरे का आधा हिस्सा बोला था तो मैं पूरा बोल देता हूँ।
हम्म जी।
आते हैं गैब से ये मज़ामी ख्याल में, गालिब शरीर खामा नवाए सरोश है।
हम्म। मतलब भी बता दीजिए।
अच्छा गैब मतलब होता है कि जो दिख तो गायब का रूट है वो, कि ये जो मज़ामी ख्याल ख्याल में आ रहे हैं, जो फिलोसफिकल बातें आ जाती हैं, जो उन्वान आ जाते हैं मन में, तो लोग शायद उनको पूछते होंगे कि ये कहाँ से
हम्म।
हम्म।
आता है तुम्हें, तो आते हैं गैब से, मतलब पता नहीं कहाँ से, एक शून्य से आता है वो, एक वैक्यूम से आता है, या जिसको हम शून्य बोलते हैं।
हम्म। हम्म।
ये चीज़ें हमारे ख्याल में, और जब लिखते हैं ना तो शरीर खामा, खामा जो है वो पेन है, कलम, कलम में, और शरीर जो सरसराहट जिससे बनी है,
हम्म।
हम्म।
जो कलम जब कागज़ पे चलती है तो एक आवाज़ आती है, उसको शरीर खामा बोलते हैं।
हम्म।
खामा किसका शरीर, शरीर नहीं, शरीर खामा नवाए सरोश में,
हम्म। हम्म शरीर। हम्म। हम्म।
गालिब गालिब शरीर खामा नवाए सरोश है। नवाए सरोश मतलब सरोश जो है वो एंजल्स को बोला जाता है
हम्म।
और उनकी आवाज़ है। तो जो
क्या बात।
आ
जो कलम का कलम का कागज़ पे घिसने की जो आवाज़ है वो
दस देवदूतों।
देवदूतों की आवाज़।
देवदूतों की आवाज़ है।
वाह।
क्या बात है। एक फैज़ की बहुत खूबसूरत लाइन है, क्योंकि कलम हमेशा कलम नहीं होती, लेकिन कलम की मोहताजियत कोई ज़रूरी चीज़ नहीं है।
हम्म। हम्म।
कलम के मोहताज होना कोई ज़रूरी चीज़ नहीं है, क्योंकि कलम कैटलिस्ट है किसी भी प्रोसेस में, वो अंतिम आवाज़ नहीं है, है ना।
हम्म।
वो आवाज़ों को पैदा करने की एक आवाज़ बन सकती है। फैज़ ने बहुत खूबसूरत लिखा है, मुझे जो सबसे प्रिय हैं लाइनें उनमें से है
हम्म।
कि मताए लौह कलम छिन गई तो क्या गम है, कि खून दिल में डुबोली हैं उंगलियां हमने, ज़बां पे मोहर लगी है तो क्या, कि रख दी हर एक हल्का जंजीर में ज़बां हमने।
हम्म। वाह। इसी के साथ एक ब्रेक और फिर बेजार खबर।